हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कराऊंगा जो आपके सीटेट के एग्जाम में ईवीएस यानी कि पर्यावरण अध्ययन पूछी जाती है, वो किस प्रकार की आपको देखने को मिल रही है। देखिए सबसे बड़ी बात ये हुई, जैसे पेपर आपका बीच में दो टाइम आपका ऑनलाइन हो गया था, तो ऑनलाइन के अंदर जो हर शिफ्ट के अंदर ईवीएस पूछी गई, तो एग्जामिनर ने क्या काम किया, पंद्रह नंबर का जो आपका कंटेंट आता है, pedagogy same as it is आती है, एक दो कंसेप्ट नए आए थे जो कि पिछली बार मैंने करा दिए थे, बच्चे ने उनको जाकर कर लिया था। बट जो कंटेंट आता था पंद्रह नंबर का, ठीक है, जो आपके एनसीईआरटी किताबों से आता था, उस पंद्रह नंबर के कंटेंट में कई हर शिफ्ट के अंदर दो तीन क्वेश्चन एग्जामिनर ने ऐसे जोड़े जो मतलब जिसको आप लोग कह सकते हो आउट ऑफ सिलेबस है, वरना जो आपका ये पैटर्न रहता है आपका पूरा एनसीईआरटी से आपका आता था, ठीक है। पंद्रह में से पूरे पंद्रह नंबर कंटेंट में बच्चे ईवीएस के अंदर लाते थे, और तीन चार शिफ्ट ऐसी आती थी जिसके अंदर पंद्रह में से कम से कम एग्जामिनर सात आठ क्वेश्चन जो है आउट ऑफ सिलेबस कह सकते हो, जिसको आप लोग मतलब जो एनसीईआरटी के बाहर पूछा जाता था। तो कम से कम ऑनलाइन पेपर खत्म हो गया, ये टेंशन खत्म होगी कि हमारी शिफ्ट को पता नहीं मुश्किल ज्यादा आएंगे या थोड़े आसान आएंगे, ठीक है। बट जो आपका पिछली बार ऑफलाइन पेपर हुआ, जो आपका बीस अगस्त को हुआ था, जिसके क्वेश्चन आज मैं आपके सामने यहां पर कराऊंगा, इस ईवीएस के अंदर पेडागोजी की बात करूं कोई नई चीज नहीं लगी, ठीक है, चाहे आप लोग जाकर देख सकते हो पहले के भी जो तैयारी कराई हुई थी। कंटेंट की बात करें, दो तीन क्वेश्चन इन्होंने थोड़े से साइंस से पूछ लिए जो कि बहुत हार्ड नहीं थे, ठीक है, बहुत मतलब आसान क्वेश्चन थे, एवरेज भी हम उसको नहीं कह सकते। बाकी आपका एनसीईआरटी से मोस्टली कंटेंट आया था, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो कि ईवीएस कोई आपकी मुश्किल नहीं है, बट अगर एग्जामिनर चाहे तो दो तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसे डाल सकता है जो आपके एनसीईआरटी के बाहर के होते हैं, उसका समाधान कुछ भी नहीं है, ठीक है। <laughs> अगर आपके एग्जाम में ऐसा आता है, वरना पूरा पेपर आपके उसी पैटर्न पर आता है जो इससे पहले सीबीएसई हर बार लेकर आता है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास के अंदर मैं आपको वही पेपर कराऊंगा जो आपका सीटेट के अंदर पेपर आया। आप लोग इसके अंदर देखिए कि पेडागोजी कैसे आई है। पेडागोजी इसके अंदर बड़ी आसान आती है, बट बच्चे पूरा फोकस करते हैं कंटेंट के ऊपर, एनसीईआरटी वाले कंटेंट के ऊपर। तो मैं आपको पेडागोजी प्लस कंटेंट दोनों के बारे में आपको एक एक करके बताने वाला हूं, ठीक है। तो उसके बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। देखिए एक चीज और आपके साथ शेयर कर दूं, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ पेपर वन की, ये आपको बता रहा हूँ कि तीस नंबर का आपका ये पेपर आता है, ठीक है। मेरे पास में आपका है भी ये जो आपका पेपर वन हुआ था, इस पेपर वन के अंदर जो आपकी ईवीएस पूछी जाती थी, ठीक है। तो ईवीएस के अंदर जो आपके क्वेश्चन थे, मेरे सामने पेपर भी है, तो यही सामने स्क्रीन पर दिए हुए। और जब मैंने इसको एग्जाम सेंटर पर मैं गया था, बच्चों के पास देखा था, तो मुझे तो बड़े आसान लगे थे, ठीक है। और टीचर को तो आसान ही लगता है, आप कहोगे सर आपको तो सारे आसान लगेंगे, बट अगर दो तीन क्वेश्चन को छोड़ दूं जो आपके साइंस वगैरह के थे उनको छोड़कर, ठीक है, जैसा आपके सामने यही दिए हुए दो क्वेश्चन तो आपको एक ही पेज पर दिए हुए, ठीक है। तो दो तीन क्वेश्चन की हमको टेंशन नहीं लेनी, एग्जामिनर का मन अगर कर गया तो उसमें कोई भी कुछ नहीं कर सकता। तो तीस नंबर के जो आपका ये ईवीएस आता, पंद्रह नंबर हो गए आपके किसके, कंटेंट के, जो पंद्रह नंबर का कंटेंट मोस्टली पूछा जाता है आपका, जो एनसीईआरटी की किताबें होती है ईवीएस की थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास की एनसीईआरटी, ठीक है। तो आपकी ईवीएस थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास में पढ़ाई जाती है। नई वाली जो एनसीईआरटी है जिससे ऑनलाइन पेपर के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते थे, उसको अवॉइड करना, बहुत बड़ी किताब है। हालांकि उसको पूरा मतलब अच्छी तरीके से मैंने एक मैराथन क्लास में उसको कराया था, आप लोग उसको जाके देख लेना, वरना एक दो नंबर के लिए इतनी बड़ी एनसीईआरटी पढ़ना मुझे ठीक नहीं लगेगा आपको बताना। लेकिन ये वाली एनसीईआरटी आप लोग पढ़ सकते हो थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास की, ठीक है। उसके अलावा अगर बाकी के पंद्रह नंबर की बात करें तो बाकी के पंद्रह नंबर में आपको देखने को मिलती है पेडागोजी देखने को मिलती है। तो पेडागोजी आपको पता ही है मैं कराता हूँ, ठीक है। तो पेडागोजी का आपको टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। टेंशन तो आपको इसको भी नहीं लेनी, बट एक दो क्वेश्चन की मैं ये नहीं कह सकता कि मतलब एग्जामिनर पता नहीं कैसे पूछ लेगा वो नए क्वेश्चन, ठीक है। वरना मोस्टली आपका वही पैटर्न होता है जो इससे पहले आपका पूछा जाता रहा है, ठीक है। तो इसकी शुरुआत कर लेते हैं। साथ ही आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई। कल बीपीएससी वालों की मैराथन क्लास है करंट अफेयर की, तो कल मैं करंट अफेयर की मैराथन क्लास कराऊंगा, तो मेरी क्लास खत्म हो जाएगी, बाकी के टीचर की मैराथन क्लास चलेगी आपकी बीपीएससी वालों की, ठीक है। तो बीपीएससी वालों की बाकी टीचर की आपकी मैराथन क्लास चलेगी। उसके बाद फिर मेरी सीटेट की रेगुलर क्लास आपकी शुरू हो जाएगी, जो कि ऑलरेडी मेरे आठ बजे के टाइम पर होती है, ठीक है। उसके अलावा जो बच्चे बैच ले रहे हैं तो सिर्फ यही से लेना, SACHIN ACADEMY ऑफिशियल APPLICATION से, फेक के चक्कर में मत पड़ जाना। प्ले स्टोर पर जाना, सर्च करना SACHIN ACADEMY ऑफिशियल APPLICATION, तो यही से आपको मिल जाएगी। ऑलरेडी बच्चे डेली मतलब इसमें एडमिशन लेते रहते हैं। अभी आपका डिस्काउंट भी है, वो भी आपका आगे बढ़ा दिया है, और I think आपका तीस तारीख तक है ना, शायद तीस तक आपका डिस्काउंट है, तो उसके बाद वो डिस्काउंट खत्म हो जाएगा जो पेपर वन, पेपर टू दोनों ही पेपर के अंदर आपको मिल रहा है, ठीक है। फिर फीस आपकी बढ़ जाएगी। तो इसको आप लोग SACHIN ACADEMY ऑफिशियल APPLICATION से ले सकते हो, जिसमें सारे जो मेरे टीचर है वो आपको पढ़ाएंगे और उसके अंदर सारा कंटेंट मिलेगा। जैसा आपके सामने जो एनसीईआरटी भी आ रही है ना, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास की, वो आपको ऑलरेडी मेरे नोट्स के अंदर मिल जाएगा पूरा डिटेल में। I think इतनी एनसीईआरटी आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी एनसीईआरटी नोट्स के अंदर, ठीक है। तो वो सब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, उसके अलावा जो भी आपका जितना मटेरियल रहता है, मॉक टेस्ट हुए या चाहे आपका पीवाईक्यू हुए, वो सब उसके अंदर मिल जाएगा आपको। फिर ना एनसीईआरटी लेनी, ना फिर आपको पीवाईक्यू के लिए किताब लेनी, सभी क्लासेस के साथ वो आपको वहां पर फिर में मिल जाएगा, ठीक है। मतलब कोर्स में ही आपको मिल जाएगा। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं ईवीएस के बारे में कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है जी। गुड इवनिंग, मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। तो चलिए यहाँ पर क्लास की यहाँ हम शुरुआत कर लेते हैं, ठीक है। चलो भाई बढ़ते अब आपके एक एक करके क्वेश्चन के ऊपर। भाई इनको पोल दे दे और पोल में आप लोग भी देखें कि आप लोग कितने क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पा रहे हो, ठीक है। अब देखिए आप, जब से आपका ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया पेपर आ, वन वाले सिर्फ आपके ये डीएलएड वाले बच्चे दे सकते हैं, बीएड वाले नहीं दे सकते, ठीक है। वरना पहले अगर मैं ईवीएस की बात करूं तो ईवीएस की जो पिछली मैराथन गई थी उसमें साठ हजार के करीब बच्चे लाए हुए थे, अपने आप में रिकॉर्ड बन गया। उससे पहले भी आपके पचास हजार के करीब लाए हुए थे। तो पूरे देश भर के अंदर खाली ईवीएस की मैं सीडी की सीडीपी में तो और भी मतलब रिकॉर्ड बनता है, सत्तर सत्तर हजार करीब के लाइव बच्चे आते हैं मतलब, ठीक है। तो इसमें भी रिकॉर्ड बना था, बट अब जब से बीएड वाले बाहर हो गए तो अब सिर्फ इसमें आपके पेपर वन वाले ही बचेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं, अब देखते हैं इस वाली बार मैराथन अगर मैं प्लान करता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैराथन कई बार मैंने दे दी, पूरे रिकॉर्ड भी बन गए, ठीक है। शायद भविष्य में उसको कोई तोड़े या क्या पता मैं तोड़ूं, तो इस बार मैं बताऊंगा कि मैराथन होगी या कैसे होगी आपके लिए, ठीक है। चलिए शुरुआत कर लेता आपके सामने स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन आ गया, तो चलिए नजर डाल लेते हैं पहले क्वेश्चन के ऊपर और साथ के साथ आप भी यहाँ पर आंसर देना। पहला क्वेश्चन देते हैं कि एक शिक्षिका ईवीएस शिक्षण के लिए अपने विद्यार्थियों के साथ यहां पर आपके सामने सिंक्रोनस संप्रेषण। अब देखिए जो इससे पहले आपका पेपर ऑनलाइन हुआ था तो ऑनलाइन की एक शिफ्ट के अंदर पूछा गया था सिंक्रोनस लर्निंग के बारे में। किसके बारे में पूछा गया था? वो पूछा गया था सिंक्रोनस लर्निंग के बारे में। लर्निंग के ही आपके टाइप होते हैं, एक होता आपका सिंक्रोनस लर्निंग और एक होता आपका असिंक्रोनस लर्निंग होता है। तो ये ऑनलाइन शिफ्ट के अंदर जो जो कुछ नए कंसेप्ट आए थे तो मुझे बड़ा मजा आया था जब मैं पेपर का एनालिसिस करता हूँ और हर शिफ्ट के क्वेश्चन देखता हूँ कि अरे अच्छा ये नया कंसेप्ट आया है, ये नई चीज आई है, तो मैं सबको लिखता जाता हूँ, ठीक है। तो मैं बार बार बताता हूँ अपने आप को अपडेट करना जरूरी है। तो सिंक्रोनस लर्निंग आया था, हाल के लर्निंग के अंदर ये चीज हम लोग पढ़ाते हैं, बट ईवीएस के अंदर इन्होंने सिंक्रोनस लर्निंग दिया और यही क्वेश्चन सेम इस बार बीस अगस्त वाले पेपर के अंदर चला गया। पिछली बार जब मैंने आपको सिंक्रोनस लर्निंग वाला एग्जांपल दिया था बच्चे उसके ऊपर बहुत हंसे थे, ठीक है। पहले आप लोग समझिए कि जो सिंक्रोनस लर्निंग का वो चयन करना चाहती है, जो टीचर सिंक्रोनस लर्निंग का चयन करना चाहती है, पहले जानो सिंक्रोनस लर्निंग है क्या, उसके बाद पता चलेगा ये चयन करना क्या चाहती है, ठीक है। देखिए सिंक्रोनस लर्निंग में आप लोग ये समझिए, सिंक्रोनस जो इसमें कम्युनिकेशन है उसमें ये समझिए कि इसमें जो कम्युनिकेट करता है आदमी उसका जो जवाब होता है उसे इंस्टेंट यानी कि तुरंत मिल जाता है। जैसे अगर मैं बात करूं कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आपके सचिन सर पढ़ा रहा हूं, मैं बहुत अच्छा हूं, मैं बहुत खूबसूरत हूं, मैं बहुत पैसे वाला हूं और पूरी दुनिया में मैं सबसे अच्छा हूं, ठीक है। बताओ कमेंट बॉक्स में ये बात सही है वाली बात गलत है, तो आप कमेंट बॉक्स में करोगे मैसेज लिखोगे जी हाँ आप दुनिया के सबसे अच्छे आदमी हो, ठीक है। इनका ध्यान रखियो अगर कोई से ने बुराई कर दी तो, ठीक है। तो आपने क्या काम करा, मैंने आपसे क्वेश्चन करा, मैंने आपसे कम्युनिकेट करा, कम्युनिकेट करने के बाद तुरंत मुझे आप लोगों का आंसर मिल जाएगा कमेंट बॉक्स में, जो कि आप लोग यहां पर दे रहे हो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सिंक्रोनस कम्युनिकेशन हो जाएगा, यानी कि तुरंत समाधान हो जाएगा, ठीक है। या मान लीजिए आप में से किसी एक स्टूडेंट के पास मैं फोन करूं और भाई बच्चे क्या हाल है, तो दूसरी तरफ से आए कि सर मैं ठीक हूं यहाँ पर, तो यहां पर जो कम्युनिकेशन हुआ कैसे हुआ, इंस्टेंट हुआ, तुरंत हुआ।
अगर मान लीजिए मैंने आपके पास यहां पर फोन करा और आपने मेरा फोन नहीं उठाया, ठीक है, तो मैं गाली नहीं दूंगा, ठीक है, कुछ समय के बाद तो आप अपना फोन उठाओगे ना कि हाँ जी सर क्या बात होगी, मैं थोड़ा बिजी था। तो वहां पर जो आपका जो कम्युनिकेट हुआ दोनों का, ठीक है, तो दोनों का कम्युनिकेट अगर तुरंत नहीं होता है तो वो हो जाता है आपका आसिंक्रोनस लर्निंग या आसिंक्रोनस कम्युनिकेशन, उसको यहां पर कह सकते हो, ठीक है। हाँ भाई thank you भाई तारीफ करने के लिए, <laughs> झूठी तारीफ कर रहे हो पता है। तो आप लोग समझ गए सिंक्रोनस कम्युनिकेशन और आसिंक्रोनस कम्युनिकेशन के बारे में। जैसे अभी आप लोग यहाँ पर कमेंट कर रहे हो तो आप लोग लाइव हो, जितने भी आप लोग लाइव वीडियो देख रहे हो, बट जब ये आपकी वीडियो ऑफलाइन में आ जाएगी, मतलब रिकॉर्डेड फॉर्म में जब आ जाती है यूट्यूब पर, तो जब बाद में बच्चे यहाँ पर कमेंट करते हैं तो भाई मैं इंस्टेंट जवाब थोड़ी देते हैं, वो वो बाद में वीडियो को देखते हैं, मान लीजिए लाइव देखते हैं और तब जवाब देता है, हाँ जी सर आप बहुत अच्छे हो, तो इंस्टेंट जवाब नहीं मिलता उसमें, तो ये हो जाती है आसिंक्रोनस लर्निंग हो जाती है। तो I hope आप लोग इस कंसेप्ट को समझ गए होंगे सिंक्रोनस और आसिंक्रोनस लर्निंग के बारे में, ठीक है। अब इसका चयन करना चाहते हैं किसका, सिंक्रोनस कम्युनिकेशन का, यानी जवाब जिसके अंदर तुरंत मिले, ठीक है। देखिए अब वह निम्नलिखित में से किसे चुनेगी, तो यहां पर सिंक्रोनस के कुछ टाइप्स दिए हुए, कुछ टूल दिए हुए, बताइए वहां पर किसको चुनेगी। पहला फोन कॉल को बिल्कुल चुनेगी, हम आप लोग दोस्त यार के पास फोन करते हैं और भाई क्या हाल है, तुरंत जवाब आता है, ठीक है भाई तू बता अपने, ठीक है, तो फोन कॉल पर हम कर सकते हैं। अगली बात करते हैं प्री रिकॉर्डेड वीडियो। देखो प्री रिकॉर्डेड वीडियो अभी जस्ट मैंने आपको एग्जांपल दिया यूट्यूब का, मान लीजिए अभी तो आप लोग लाइव के अंदर कुछ भी बोल सकते हो, अच्छा बुरा जो भी कुछ बोल सकते हो, ठीक है, लेकिन जब रिकॉर्डेड फॉर्म में चली जाएगी और उसके बाद आप लोग जो कमेंट करते हो तो बहुत सारे हजारों कमेंट डेली आते हैं, तो मैं नहीं पढ़ पाता। तो प्री रिकॉर्डेड वीडियो आपकी क्या हो जाएगी, आसिंक्रोनस सिंक्रोनस लर्निंग या आसिंक्रोनस आपका कम्युनिकेशन आपका हो जाएगा। टेलीकॉन्फ्रेंसिंग, देखा आजकल स्कूल के अंदर बड़ा यू, इसका यूज किया जाता है, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर हालांकि बहुत कम के अंदर सुविधा आई है टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। मान लीजिए टीचर स्कूल में नहीं आता, कोई ऐसा प्रोजेक्ट होता है तो एक खाली जगह पर बैठकर, ठीक है, ऑनलाइन माध्यम से अपना बच्चों की क्लास ले सकते हैं, टीचर के साथ वार्तालाप कर सकते हैं। तो ये भी आपका आ, मतलब ऑप्शन सही नहीं हुआ। ईमेल, ईमेल के अंदर भी होता है, आप लोग किसी को ईमेल करते हो तो दूसरा पता नहीं कब उसका यहां पर जवाब देता है, तो इसमें सिंक्रोनस कम्युनिकेशन नहीं हो रहा। ईमेल का जवाब ऐसा होना चाहिए, ईमेल गया और तुरंत उसका जवाब आया, ठीक है, ये भी नहीं होगा तो ये भी ऑप्शन आपका गलत हो गया, ठीक है। उसके अलावा त्वरित संदेश यानी इंस्टेंट मैसेज, तो भाई सिंक्रोनस लर्निंग है। ब्लॉग, अब पता नहीं ब्लॉग आप लोग देखो, हम लोग भी मान लीजिए अपने ब्लॉग बनाए, आप लोग नीचे लिखो सर आप बहुत अच्छे हो, ये हो वो हो, तो तुरंत जवाब नहीं मिल रहा, धीरे धीरे करके जैसी पोस्ट चलती जाएगी उस पर जवाब मिलेगा, ये भी नहीं होगा। अगला है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, जो कि आजकल चल रही है, जिसको आप लोग जैसे गूगल मीटअप करते हो, ठीक है, कोई मीटिंग होती है तो उसमें सभी से एक साथ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बैठकर मीटअप हो जाती है। ऑनलाइन चैट सत्र, ऑनलाइन चैट सत्र ये चल रहा है हमारा सबसे बढ़िया तरीका। मैं यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ कि आप लोग जो वीडियो देख रहे हो आप बेवकूफ हो, तो आप लोग तुरंत कमेंट करोगे जी सर हम बेवकूफ है, मतलब यार नहीं है, जो भी आप कुछ यहाँ पर कमेंट करोगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सिंक्रोनस कम्युनिकेशन हो जाएगा, और फोन कॉल तो ऑलरेडी आपका होता ही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर इसमें फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है भाई, I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे पहले क्वेश्चन को। और जो सिंक्रोनस और असिंक्रोनस लर्निंग है, इसके जो कम्युनिकेशन के टूल है वो मैंने यहां पर आपको बता दिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, इसके ऊपर यहां पर नजर डालते हैं, ठीक है। पहले पेडागोजी के क्वेश्चन आपके, उसके बाद फिर आपके कंटेंट के क्वेश्चन, और देखना कि एनसीईआरटी से कैसे क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने दे दिया, यदि थीम यात्रा। अब थीम से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपकी पेडागोजी में जरूर आता है, हर बार मैं आपको बताता हूं, और एक क्वेश्चन आपका कंटेंट वाले में भी दे, दे देता है एग्जामिनर, लेकिन कुछ समय से कंटेंट वाले सेक्शन में थोड़ी उसकी नाराजगी चल रही है, बट पेडागोजी वाले में एक क्वेश्चन तो आपको जरूर देता है थीम से रिलेटेड आपका जो पूछा जाता है, ठीक है। और इसी प्रकार की एक एक्टिविटी बेस आपको क्वेश्चन देता है जिसमें आपको एग्जामिनर पूछता है। अब यहां पर बात हो रही है यदि थीम यात्रा, एक थीम ले ली यहां पर उसने ट्रेवल। अब देखिए आप सभी को पता है, अभी तो मैं आपको चीजें मतलब नॉर्मल बता रहा हूं, जब भी आपकी प्रॉपर क्लास हो जाएगी फिर हम लोग इनको डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि आपका वो पेपर है जो अभी आपका सीटेट का हुआ था, तो मैं एक तरीके से इसका एनालिसिस करा रहा हूं। आप सभी को पता है ईवीएस का जो आपका सब्जेक्ट है वो कितनी थीम पर आधारित है, वो आपका छह थीम पर आधारित है, ठीक है। कितनी थीम पर आधारित है, वो आपका छह थीम पर आधारित है। एक तो इसने दे दी यहां पर ट्रेवल दे दी, तो इसने एक थीम यात्रा दे दी ट्रेवल की, उसके आगे लिखा रेलवे स्टेशन ईवीएस में एक सामुदायिक संसाधन के उपयोग को दर्शाता है, यानी यहां पर बात हो रही है कम्युनिटी रिसोर्स की बात हो रही है हो रही है। हालांकि आपके ईवीएस के अंदर कई क्वेश्चन आपके कम्युनिटी रिसोर्स से पूछे जाते हैं। कम्युनिटी रिसोर्स का सिंपल सा आपको मतलब समझना है, जो वे रिसोर्स जो आपके कम्युनिटी से प्राप्त होते हैं, जो एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपके लिए कम्युनिटी का रिसोर्स हूं, हालांकि आप मुझे क्या लाभ पहुंचा रहे हो, मेरी वीडियो देखते हो, लाइव देखते हो, यूट्यूब से कुछ डॉलर आ जाते हैं, जो बच्चे बैच लेते हैं उनका फायदा हो जाता है, और मैं यहां पर आपको एजुकेशन दे रहा हूं, तो मैं कम्युनिटी रिसोर्स के अंदर आ गया। आप लोग अपने बाल कटवाने जाते हो तो आप लोगों के बाल कट जाते हैं, बाल नहीं कटवाओगे तो आप लोग कैसे हो जाओगे, भालू जैसे हो जाएंगे, भूत हो जाएंगे, ठीक है। तो आप लोगों की वेशभूषा अच्छी कर देता है जो बाल काटता है, आप उसको पैसे दे देते हो। आप जो है किसी से चाय पीने जाते हो, ठीक है, दुकान पर, तो चाय वाला आपको चाय देता है, आप उसको चाय को पीते हो, उसको पैसे दे देते हो। तो ये सभी क्या कम्युनिटी रिसोर्सेज है। ये दो एग्जांपल लास्ट के मैंने दिए, ये आपके सीटेट के एग्जाम में पूछे गए थे, ठीक है। तो आप लोग समझ गए कम्युनिटी रिसोर्स के बारे में। तो कम्युनिटी रिसोर्स किसको माना है, रेलवे स्टेशन को, ठीक है। तो इसको दर्शाता है। तो निम्नलिखित में से कौन सा इसका पूरा करेगा? अगली थीम इसने दे दी भाई साहब ने, भोजन दे दी। अब भोजन की जो थीम है इसके लिए आपको एक कम्युनिटी रिसोर्स यहां पर बताना है। तो दो थीम हो गई, ट्रेवल हो गई, फूड हो गई। बची कौन कौन सी थीम? बची आपकी फैमिली एंड फ्रेंड्स, यानी कि परिवार एवं मित्र। कौन सी बची? फैमिली एंड फ्रेंड्स बची आपकी, फैमिली एंड फ्रेंड्स बची, परिवार और मित्र बची। उसके अलावा आपका वाटर बचा, उसके अलावा आपका शेल्टर बचा, उसके अलावा आपका शेल्टर बचा, और उसके अलावा आपका things we make and do, ठीक है, things we मेक एंड do. तो ये टोटल मिला के मतलब आपकी छह थीम हो जाती है, इनमें से दो थीम की आपकी सब थीम भी है, ठीक है। तो आप लोग इसको समझ गए। अब मुझे बताओ कि भोजन का कौन सा इसके अंदर कम्युनिटी रिसोर्स हो जाएगा, आपके सामने एग्जांपल दिए हुए, ठीक है। पहला कृषि फार्म, बिल्कुल एग्रीकल्चरल आपका फार्म हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर फूड की बात हो रही है थीम की, तो जो एग्रीकल्चर फार्म होता है जहां से सब्जियां वगैरह मतलब ये चीज लाई जाती है, तो आपका कम्युनिटी रिसोर्स में आ जाएगा। जंगल नहीं आएगा, दुकानदार नहीं आएगा, किसान नहीं आएगा। आंसर नंबर फर्स्ट यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। और आप लोग किसके साथ जा रहे हो? आप लोग जा रहे हो फर्स्ट के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक आपका हो जाएगा, ठीक है। बाकी इनको हम लोग आराम से तसल्ली में कराएंगे, ठीक। अगला क्वेश्चन देखे, सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, इसके ऊपर यहाँ पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, आ, ठीक है, वेरी गुड। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। ईवीएस शिक्षण के दौरान एक शिक्षक का बयान या प्रश्न जो विद्यार्थियों यानी स्टूडेंट्स को स्वयं या अपने साथियों की प्रतिक्रियाओं से उत्तर को विस्तृत करने के लिए प्रोत्साहित करता है। तो आपको बताना है किस प्रकार का क्वेश्चन है, ठीक है। मान लीजिए हमारा ईवीएस का शिक्षण चल रहा है, तो एक शिक्षक का बयान, मान लीजिए मेरा कुछ बयान है जो विद्यार्थियों को स्वयं या अपने साथियों की प्रतिक्रिया से उत्तर से विस्तृत करने के लिए प्रोत्साहित प्रोत्साहित होता है। जैसे मैंने आपसे पूछ लिया सिंक्रोनस कम्युनिकेशन के बारे में पूछ लिया, असिंक्रोनस कम्युनिकेशन के बारे में पूछ लिया, तो इस प्रकार से आपने पूछ लिया, तो आप लोग कुछ आंसर दे रहे हो, कुछ आप लोग एक दूसरे का चैट में आंसर दे रहे हो, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा आपका, ये आपकी पूरी की पूरी ये एक्टिविटी हो जाएगी। तो इसको प्रोत्साहित मैं कर रहा हूं कि ठीक है दो इसका आंसर, तो आपको बताना है ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सा ठीक हो जाएगा। पहला खोजपूर्ण प्रश्न यानी कि आपके प्रोबिंग क्वेश्चन, देखिए पहले ही आपका ठीक हो जाएगा। प्रोबिंग क्वेश्चन वे क्वेश्चन होते हैं जो किसी पर्टिकुलर एक स्थिति के अनुसार आपके उनका आंसर दिया जाता है, एक पर्टिकुलर स्थिति के अनुसार उस पर विचार विमर्श किया जाता है, एक पर्टिकुलर स्थिति के अनुसार जो बच्चे होते हैं आपस में मिलकर अपना ओपन एंडेड क्वेश्चन के आंसर वहां पर देते हैं, ठीक है। तो ये आपके प्रोबिंग क्वेश्चन होते हैं। जैसे यहां पर एक स्थिति बन गई, मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रहा था सिंक्रोनस और असिंक्रोनस के बारे में या इसके बारे में, तो एक स्थिति बन गई, इस स्थिति से संबंधित आप लोग यहां पर अलग अलग आंसर दे रहे हो, ठीक है। जैसे मैंने पूछा मेरे बारे में तारीफ बताओ, तो आप लोग अलग अलग आंसर दे रहे हो मेरे बारे में यहाँ पर। तो एक पर्टिकुलर स्थिति से आपके क्या निकल कर आया, एक यहाँ पर जो समाधान निकल कर आता है जिसमें बच्चे खुद एक्टिव होकर अपना समस्या का समाधान करते हैं, वो आपके प्रोबिंग क्वेश्चन होते हैं, यानी खोजपूर्ण प्रश्न होते हैं। और आज की डेट के अंदर या राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की आप लोग बात करते हो तो आपकी डिस्कवरी लर्निंग यानी खोजपूर्ण अधिगम को ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा देने की बात करी जा रही है। हमारे टाइम में जो होमवर्क होता था, असाइनमेंट वर्क होते थे, उस पर फोकस किया जाता था, बट अब इसके ऊपर फोकस ना करके डिस्कवरी लर्निंग पर आपका फोकस किया जा रहा है। तो आंसर बिल्कुल पहला ही आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। बाकी इन सभी को हम लोग आराम से पढ़ेंगे जब आपकी प्रॉपर क्लास हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि ऑलरेडी ये मैं पढ़ा भी चुका हूं आपको, ट्रायल एंड एरर मेथड आपका पूछा गया जो इससे ऊपर वाला क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन एक शिफ्ट के अंदर आपकी सीडीपी के अंदर पूछ लिया था। सबसे बड़ी बात है जो आपके पेपर को सेट करते हैं ना, उन भाई साहब के पास जो है ना इतना मटेरियल नहीं बचा है कि मतलब वो पूछे तो क्या पूछे।
तो ऑनलाइन जो पेपर हुए थे अलग अलग शिफ्ट के अंदर, उन्होंने अपनी पूरी पूरी मतलब काबिलियत निकाल दी। इसलिए तो उल्टे सीधे क्वेश्चन डाल लेते हैं कि यार कुछ डाल दो, उल्टा सीधा डाल दो। अब एक पेपर सेट होता है, तसल्ली से उसको सेट करते हैं, पूरा ध्यान लगाते हैं, एक एक क्वेश्चन को मतलब छांटते हैं। तो इसलिए जो आपका पिछला पेपर आया वो मतलब आपका ठीक पेपर आया, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपके सामने कि अनीता परिवार थीम को, अब एक और थीम आपकी पूछ ली फैमिली की, फैमिली को पढ़ाने के लिए एक इकाई योजना तैयार करती है, निम्नलिखित में से कौन सा उसकी इकाई योजना का शीर्षक होगा? बताओ भाई, आपकी एक थीम पूछ ली, बताओ कौन सा होगा। पहला परिवार, उसका आगे दे दिया घुमंतु परिवार, घुमंतु परिवार माइग्रेट फैमिली। कौन से होते हैं घुमंतु परिवार? जो घूमते रहते हैं, किसके लिए? अपनी रोजी रोटी के लिए एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते हैं, वो होते हैं आपके घुमंतु परिवार। तो ये तो आपका होने सरा। अगला है परिवार के प्रकार एकल और संयुक्त, यानी कि आपके न्यूक्लियर और ज्वाइंट फैमिली। न्यूक्लियर फैमिली कौन सी फैमिली होती है? वो फैमिली जिसमें आपके माता पिता, अरे मैंने क्या लिख दिया, जिसमें आपके माता पिता और सिर्फ उनके बच्चे होते हैं, वो होती है आपकी न्यूक्लियर फैमिली, सिर्फ, और उसके अलावा कोई नहीं होगा, पेरेंट्स और उनके बच्चे सिर्फ, तो ये आपकी हो जाएगी न्यूक्लियर फैमिली। अगर इनके अलावा कोई भी सदस्य जुड़ता है, दादा दादी चाचा चाची ताऊ ताई मामा मामी अलानी फलानी की जो भी कोई जुड़ता है, तो फिर वो आपकी हो जाएगी, वो ज्वाइंट फैमिली हो जाएगी। अगर कोई भी सदस्य माता पिता बच्चों के अलावा फैमिली में जुड़ता है तो आपकी ज्वाइंट फैमिली हो जाएगी। तो ये भी आपका नहीं होगा भाई, आपका परिवार एक परिवार के भीतर संबंध नहीं, रिलेशनशिप की यहां पर बात करी जा रही है। जो आपके थीम है ना, ठीक है, जो आपकी थीम है फैमिली एंड फ्रेंड्स, इसकी सब थीम है आपकी, उसी सब थीम में से एक आपकी है रिलेशनशिप, ठीक है। चलिए अगला है आपके सामने परिवार। अब यहां पर दिया हुआ है संबंध यानी कि रिलेशनशिप, ठीक है। यहां पर जेंडर भूमिकाओं की बात हो रही है, किसकी जेंडर रोल की यहां पर बात हो रही है, ठीक है। अब देखिए जेंडर रोल का एक क्वेश्चन मैं बार बार इसको समझाता हूं कि बच्चा जेंडर रोल के बारे में कि मैं लड़का हूं ये लड़की है, इसको कब समझ जाता है? इसको समझ जाता है चार साल के अंदर, जो मैं आपको पहले भी इसको डिस्कस आप लोगों से कर चुका हूं, ये सीबीएसई वालों ने पूछा था, ठीक है। अब एग्जैक्ट उम्र पूछने लग गए, जैसे इस बार के पेपर के अंदर सीडीपी के अंदर वो पहली वाले से पूछ ली कि क्या होगा, तो उसके अंदर जो आपका सात साल दिया हुआ था, ठीक है। तो मतलब थोड़े चालू बनने पेपर मतलब पूछने में। अगला है ऑक्यूपेशन, यानी कि जो आपका व्यवसाय होता है और बदलते समय में सामाजिक सांस्कृतिक इकाई के रूप में। आप लोगों ने कभी एक बात को नोटिस किया है, जो आपकी ईवीएस की किताबें होती है थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास की, एनसीईआरटी की, या कोई भी आप लोग एनसीईआरटी ले सकते हो, तो उसमें आपका क्या होता है, वो जेंडर स्टीरियोटाइप को आपका चैलेंज देती है, यानी जेंडर रूढ़िवादिता जो चलती आ रही है कि नहीं लड़का इस काम को करेगा लड़की इस काम को करेगी, इसको चैलेंज देती है कौन, जो आपकी एनसीईआरटी की किताबें होती है। क्या देती है? एनसीईआरटी की किताबें होती है। जैसा आप लोग पढ़ते हो अपनी ईवीएस के अंदर पढ़ते हो, बछेंद्री पाल जी के बारे में पढ़ते हो, कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में पढ़ते हो, वहीदा पेजम के बारे में पढ़ते हो, तो जो गांव देहात के अंदर जो बेचारी छोटी बच्चियां होगी उनको देखते होंगे, अरे यार ये इतना वेट उठा सकती है, ये अपना मतलब यहाँ पर इतनी ऊंचाई पर माउंट एवरेस्ट पर जा सकते तो हम क्यों नहीं जा सकते। तो एक आपका क्या होता है, एक जेंडर स्टीरियोटाइप खत्म होता है, ठीक है, एक जेंडर बाइस को भी खत्म करता है जो एनसीईआरटी की किताबें होती है, ठीक है। तो आंसर आपका फोर्थ आंसर यहां सही हो जाएगा।
चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि श्रीमती शीतल क्या कहती है। श्रीमती शीतल ईवीएस की विभिन्न अवधारणाएं यानी ईवीएस के अलग अलग कंसेप्ट को समझाने के लिए प्राथमिक कक्षाओं में कहानियों और कविताओं का उपयोग करना पसंद करते हैं। बिल्कुल ठीक बात है, छोटा बच्चा जो होता है सबसे बढ़िया तरीके से सीखता है स्टोरी टेलिंग में, टेलिंग मेथड से। उसको कहानियां सुनाओ, कविता सुनाओ। जॉब लगने के बाद आप भी इस वाले काम को करना, ठीक है, वरना जॉब लगने के बाद ज्यादातर लोग नहीं करते, ठीक है, और खासकर मेल वर्क तो शर्म में ही मर जाता है जी, हाँ इन्हें सिखाऊंगा मैं, लेकिन कर लेना जॉब लगने के बाद, ठीक है। उनके द्वारा कहानी और कविताओं के प्रयोग का सबसे उपयुक्त तर्क क्या है वो आपको बताना है। चलो भाई आपके सामने चार ऑप्शन है, देखते हो किसको आप लोग सही बताते हो। पहला, ईवीएस के पाठ्यक्रम को पूरा करना। देखिए <laughs> एक बात मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस कर दूं, गवर्नमेंट स्कूल के अंदर क्या होता है, एक पर्टिकुलर आपका करिकुलम होता है, ओ सॉरी सिलेबस होता है, उस सिलेबस को आपको पूरा कंप्लीट करना होता है। टीचर की क्या ड्यूटी होती है, हर बार उस सिलेबस को कंप्लीट करना है। जैसे सीटेट का एग्जाम साल में दो बार होता है, तो यार मैं भी इसको पढ़ाते पढ़ाते मतलब तो बोर हो गया हूँ, ठीक है, वही सेम घिसे पीटे क्वेश्चन, वही सेम वही पैटर्न, ठीक है, उसके बावजूद भी रिजल्ट इतना कम आता है, पता नहीं बच्चे पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते, क्या करते हैं, मतलब बोरियत होगी। मैं तो चाहता हूँ सीटेट का सिलेबस ही एक बार चेंज हो जाए, बढ़िया स्टैंडर्ड तरीके का मतलब कुछ सिलेबस हो जाए, मजा आ जाए पढ़ाने। वरना दो हज़ार से ग्यारह से लेकर दो हज़ार तेईस खत्म होने वाला है, चौबीस के अंदर एग्जाम है, मन नहीं करता। क्यों? सिंपल सी एक चीज रहती है यार, जो आपका पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, उसको यार यार कंप्लीट करा जाए। सेम गवर्नमेंट स्कूल के टीचर होते हैं, उनको अपना सिलेबस कंप्लीट करना होता है। क्यों यार? हमारे ऊपर कोई जांच ना बैठ जाए, हमारा अधिकारी हमारी सैलरी को ना रोक ले। तो आपको ध्यान रखना है इस चीज पर, आपको ध्यान आ, कभी नहीं देना कि हमको अपना सिलेबस कंप्लीट करना है बस, और हमारा कोई काम नहीं, ठीक है। अरे मैं तो क्वेश्चन आपसे पूछा था, अब बताओ अगले ऑप्शन में से, विद्यार्थियों को अपनी कविताओं और कहानियों को लिखने के लिए उनको मोटिवेट करना, एनकरेज करना, प्रोत्साहित करना, विद्यार्थियों को भाषा और संस्कृति में विविधताओं के बारे में यहां पर जागरूक करना और पाठों को अधिक संवादात्मक, सुखद और आपका दिलचस्प बनाना चाहिए। बताइए एक ऑप्शन तो मैंने गलत दे दिया, बी सी डी में से आपका आंसर क्या हो जाएगा? जरा मैं आप लोगों के यहाँ पर आंसर को चेक कर लेता हूं, बी सी डी को, ठीक है। सी के साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, सी कौन सा भाई आपका? बी सी डी, बिल्कुल ठीक है भाई, आपका इंकरेज करना चाहिए ऐसी चीजों को। भाषा और संस्कृति में जो विविधता है, जो हमारे देश की आपकी एक पहचान है, संसाधन है, उसमें बच्चों को जागरूक बनाना चाहिए और जो लेसन होते हैं उसको कैसा बनाना चाहिए, इंटरेक्टिव बनाना चाहिए, इंजॉयफुल बनाना चाहिए, इंटरेस्टिंग बनाना चाहिए। अगर मैं ये आपको इंटरेस्टिंग नहीं पढ़ाऊंगा ना तो भाग जाओगे, अरे ये तो बहुत बेकार टीचर है, चलो किसी और दूसरे से पढ़ते हैं, ठीक है। तो आपका बी सी डी आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी ये रहा स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प क्लास फर्स्ट से फिफ्थ तक ईवीएस पढ़ाने का एक मुख्य उद्देश्य है। अब देखिए आपके ईवीएस के उद्देश्य यानी ईवीएस के जो आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं, एक नंबर का जरूर पूछता है, ठीक है। सुपर चैट आई कोई, ठीक है, अभी एकदम मुझे ऐसा लगा। तो जो आपके ईवीएस के उद्देश्य होते हैं, ईवीएस के ऑब्जेक्टिव होते हैं, एक ऑब्जेक्टिव जरूर पूछा जाता है। आइए क्या है क्वेश्चन, अच्छा, आपने बैच लिया था, ठीक है भैया, आप न्यू में अपने आप ही ऐड हो जाते हैं, हमें करने की जरूरत नहीं पड़ती। <laughs> ठीक है, जिन बच्चों ने जो सीटेट खत्म हुआ था बीस अगस्त, तो उसके बाद जो बैच लिया है उनको नए वाले में अपने आप ही वो एनरोल हो जाते हैं, उनको कुछ करने की जरूरत नहीं, ठीक है। और रियली आप लोग बैच के अंदर डेली इतने एडमिशन लेते हो और हम लोग इन समस्याओं का समाधान करते करते हमारे जो स्टाफ है वो भी मतलब बहुत परेशान हो जाता है। अब तो बड़े हो गए आप लोग। बताओ भाई, ईवीएस का आपका मुख्य उद्देश्य क्या है? स्वतंत्र रूप से व्यवहारिक क्रियाकलापों को करने के लिए कौशल प्राप्त करना। देखो बच्चों को यहाँ पर जो स्किल सीखता है ना वो खुद से सीखता है, लर्निंग बाय डूइंग से सीखता है, हैंड्स ऑन एक्टिविटीज के माध्यम से यहाँ पर सीखता है। लेकिन थोड़ा सा गाइडेंस बच्चों को यहाँ पर चाहिए होती है। देखो आज की डेट के अंदर टीचर का जो रोल होता है ना वो सिर्फ एक फैसिलिटेटर का होता है, सुविधादाता है, जिसको सुगमकर्ता के नाम से जाना जाता है, कि वो बच्चों को फैसिलिटेट करे, ठीक है, उनको सुविधा दे, उनको अपने आप से करने के लिए मोटिवेट करे, तो ये रोल होता है। लेकिन स्वतंत्र रूप से व्यवहारिक क्रियाकलापों को करने के लिए हम इसको अभी डाल देते हैं, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन को, बाकी पढ़ते हैं। विद्यार्थियों को मिडिल स्तर पर विज्ञान पढ़ने के लिए तैयार करना गलत। अब आप लोगों ने देखे कि जो आपकी ईवीएस होती है थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास में ईवीएस पढ़ाई जाती है, और जो आपकी ईवीएस होती है इसी ईवीएस के अंदर आपकी क्या होती है, साइंस होती है, इसी ईवीएस के अंदर आपकी सोशल साइंस भी होती है, इसी ईवीएस के अंदर आपकी ईवीएस भी होती है, और इसी ईवीएस के अंदर आपकी पेडागोजिकल अप्रोच भी होती है। तो एक आपका ईवीएस का सब्जेक्ट है जिसमें सारे सब्जेक्ट आपको इंटीग्रेट करके यानी कि एकीकृत करके पढ़ाए जाते हैं। इसलिए कई बार आपके सीटेट के एग्जाम में भी क्वेश्चन आया हुआ है कि जो आपका ईवीएस का नेचर होता है, प्रकृति होती है, वो कैसी होती है, एकीकृत प्रकृति का होता है, यानी कि आपका इंटीग्रेटेड नेचर का होता है, जिसके अंदर सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। तो हमें ये इसलिए नहीं पढ़ाया जाता कि हमें इसको मिडिल क्लास में अगली क्लास के लिए इसको तैयार करना है। जहां पर भी अगली क्लास में तैयार करने की बात आ जाएगी उसको गलत काट देना, बाकी मैं देख लूंगा पेपर में, ठीक है। अगला है सब्जेक्ट की मूल अवधारणाओं को गहन समझ विकसित करना। छोटा बच्चा है, छोटे बच्चों को क्या फायदा कि कोई भी कंसेप्ट है, मान लीजिए कोई कंसेप्ट आ गया, वाटर का आ गया, एक्स वाई जेड कुछ भी आ गया, तो बच्चों की गहन अवधारणा को संबंधित कराने का क्या फीस में फायदा है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग नहीं ले सकते अभी तक, पहला वाला अप्रोप्रिएट चल रहा है। शिक्षार्थियों को कक्षा के बाहर के अधिगम को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ने में मदद करना सबसे अप्रोप्रिएट आंसर है, जो आपका एनसीएफ 2005 है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005। उसने पांच अपने सिद्धांत दिए। एक सिद्धांत ये होता है कि जो भी बच्चों को आप स्कूल में क्लास में पढ़ा रहे हो उसको बच्चे के बाहरी ज्ञान से जोड़ा जाए, उसको बच्चे की वास्तविक जीवन यानी कि रोजमर्रा की जिंदगी से जोड़ा जाए, ठीक है। तो ये इसका प्रमुख उद्देश्य होता है। तो पांच में से एक उद्देश्य यहां पर आपका हो गया, आंसर नंबर फोर, फोर्थ आपका ईवीएस का उद्देश्य यहां पर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं भाई आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है।
आज सर मैं पासवर्ड भूल गया हूँ भाई, मुझे लग रहा है दो चार बंदे और लगाने पड़ेंगे। कोई पेपर वन का होता है पेपर टू ले लेता है, पेपर टू वाला वन का ले लेता है, कोई पासवर्ड भूल जाता है, ठीक है। आपको जो व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है उस पर आप मैसेज कर दो, वरना जिन लोगों ने कोर्स लिया वहां पर एप्लीकेशन में डाउट सेक्शन होता है, ठीक है। हर बार यही करते हैं मतलब बच्चे, मैं सोचता हूँ यार छोटा बच्चा भी होगा ना वो भी ऐसी गलती नहीं करता जैसे आप करते हो, ठीक है। <laughs> अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, एक ईवीएस शिक्षक क्लास में एक प्रयोग प्रदर्शित करता है, क्या करता है, जिसमें एक अंडा पानी के गिलास में डूब जाता है, ठीक है। मान लो ये रहा गिलास, ये मेरी ड्राइंग ऐसी है भाई, ठीक है, ये गिलास है, इसमें ये अंडा है, ठीक है, ये डूब गया, लेकिन पानी में नमक मिलाने पर तैरता है और नमक ऊपर ही तैर रहा है, ठीक है। विद्यार्थियों की पूछताछ के लिए वह निम्नलिखित में से कौन सी सबसे उपयुक्त व्याख्या दे सकती है, ठीक है। देखो आपको एक बात सिंपल से समझनी है, प्राइमरी लेवल पर जो आपका लेक्चर मेथड होता है, व्याख्या विधि होती है, वो बिल्कुल अच्छी नहीं मानी जाती, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, अगर यहाँ पर इस तरीके से चीजें बता रहा है, अगर लेक्चर की बात आ रही है तो आपका नेगेटिव हो जाता है, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए लेक्चर मेथड यानी व्याख्यान विधि आपकी अप्रोप्रिएट नहीं मानी जाती है, बड़ी क्लास के लिए अच्छी मानी जाती है। बट यहाँ पर एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछा है और भाई उसको सर आंखों पर है, हम कुछ कह थोड़ी सकते हैं, ठीक है, कुछ भी कर सकते हो। तो आपके सामने दिया हुआ है कि प्रत्येक विद्यार्थी को पानी में विभिन्न वस्तुएं डालकर स्वयं निष्कर्ष निकालने दे। भाई साहब छोटा बच्चा है, अगर आप ऐसा एक्सपेरिमेंट अगर क्लासरूम में करोगे ना, मान लीजिए आपने कोई भी बोतल ले ली, ठीक है, मान लीजिए आपने बोतल ले ली, ठीक है, गिलास ले लिया, तो बच्चे कंकड़, पेंसिल, रबड़, अपने पैसे, सारी चीज इस पानी के अंदर डाल देंगे, ठीक है, कि देखो कुछ नया एक्सपेरिमेंट निकलता है नहीं निकलता। तो ये गलती बिल्कुल मत करना, वरना अपने घर के अंदर कुछ ऐसा एक्सपेरिमेंट कराओ पता चल जाएगा। पानी का जो घनत्व है, डेंसिटी के कारण अंडा तैरता है। बच्चों को क्या मतलब कि क्या डेंसिटी क्या फलाना चीज है, उसे तो इंटरेस्ट आना चाहिए और उसी के माध्यम से फिर उसको सिखाना चाहिए। गलती ये भी, आप उच्च कक्षाओं में सही कारण सीखेंगे, अच्छा मतलब अगली बड़ी कक्षाओं में सही कारण सीखेंगे, इससे पहले वैसी घास छीलेगा बच्चा यहाँ पर, <laughs> ठीक है, तो ये भी गलत। अगला है अलग अलग मात्रा में नमक के साथ प्रयोग करें और उसका अवलोकन यानी उसको ऑब्जर्व करो। हाँ ये ठीक है, नमक ले लो, अलग अलग मात्रा में उसका प्रयोग करो, ठीक है, तो फोर्थ आंसर यहाँ पर आपका ठीक है। ध्यान रखना, छोटा बच्चा है, जो आपके घर में छोटे बच्चे होते हैं वही स्कूल में होते हैं और वैसी हरकतें करते हैं, ठीक है। आप बैठे हुए हो, पता चला पीछे से आपकी कमर में पेन चुभो दिया, मान नहीं सकते फिर उनको, ठीक है। हालांकि कभी देखो कि चलो कोई नहीं देख रहा, चिपका देते उसको यहाँ पर। तो ऐसी हरकतें आपके स्कूल के अंदर बच्चा करेगा जब यहाँ पर टीचर बन जाओगे। इसलिए तो सब चीजें आपको पढ़ाई जा रही है कि जाने से पहले आपकी पहले ट्रेनिंग करा दी जाए, ये सब चीज आपको सिखा दी जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। करते हैं भाई आपका अभिकथन यानी कि अजर्शन आपको दिया हुआ है। ईवीएस के सीखने को अवलोकन, ऑब्जर्वेशन, पहचान, वर्गीकरण आदि से संबंधित प्रक्रिया कौशल के लिए उन्मुख होने की आवश्यकता है। देखिए अगर मैं बात करूं ये प्रक्रिया कौशल, जब आप लोग अपनी एनसीईआरटी की किताबें लेते हो, ठीक है, एनसीईआरटी की किताब के शुरुआत के ही फ्रंट पेज पर एक पिक्चर लगी हुई है प्रक्रिया कौशल के नाम से, मूल्यांकन संकेतक जिसको आप लोग कह सकते हो, वो भी इसी का मतलब नाम लिया जाता है। तो प्रक्रिया कौशल के नाम से एनसीईआरटी के शुरुआत में ही मतलब वहां पर सारे आपकी स्किल यानी कौशल दिए हुए, ये तो इसने थोड़े लिए अवलोकन करना, पहचान करना, वर्गीकरण करना। दूसरी बात, एक तो वो मैंने आपको बता दी कि एनसीईआरटी में से ये क्वेश्चन हर बार आना ही आना होता है, ठीक है। दूसरी बात क्या होता है, इस पर जो आपका एग्जामिनर क्वेश्चन देता है वो आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चन देता है कि मान लीजिए अगर कोई बच्चा जू के अंदर गया, चिड़ियाघर के अंदर गया, तो वहां पर जाकर जो टीचर है वो बच्चों के किस प्रकार के प्रक्रिया कौशलों को विकसित करना चाहती है, और वहां पर सभी प्रकार के प्रक्रिया कौशल दे देगा। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे पता नहीं कौन से प्रक्रिया कौशल की बात कर रहे हैं, क्लास शुरू होने दो बता दूंगा सारे के सारे, ठीक है। तो बताओ प्रक्रिया कौशल के लिए उन्मुख होने की आवश्यकता है, बिल्कुल ठीक बात है, आपको ध्यान रखना प्रक्रिया कौशल बच्चों के लिए आपके जरूरी होते हैं, फायदेमंद होते हैं, ठीक है भाई। आपका कारण इसमें दिया है कि विभिन्न प्रक्रिया जो कौशल होते हैं उनको प्राप्त करने के माध्यम से ईवीएस के सीखने के परिणामों को हासिल करने की संभावना होती है, बिल्कुल होती है, दोनों ठीक है, और इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है, सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जो नए आते हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो। अब तो इसमें जो कमेंट भी मारता है ना लाइव वीडियो में कमेंट, वो कमेंट भी वही मार पाएगा जो चैनल को सब्सक्राइब करेगा, ठीक है। तो बिना चैनल को सब्सक्राइब करे आप कमेंट भी नहीं कर सकते, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, एक ईवीएस शिक्षक को योगात्मक मूल्यांकन, यहां पर बात हो रही है आपके समेटिव असेसमेंट की बात हो रही है, किसकी? समेटिव असेसमेंट, वो असेसमेंट जो आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के खत्म होने के बाद होता है, वो होता है आपका समेटिव असेसमेंट होता है, ठीक है। जैसे बच्चे के ईयरली हाफ ईयरली एग्जाम होते हैं, वार्षिक अर्धवार्षिक परीक्षाएं होती है, जैसे अभी ये क्लास हमारी खत्म हो जाएगी और खत्म होने के बाद आप कुछ क्वेश्चन पूछोगे कि सर इसका क्या आंसर होगा, सर तो सोने में चले जाएंगे भाई, सर तो बिस्तर पे पड़े होंगे अपने, आंसर कहां से देंगे, अगले दिन हजारों मैसेज आएंगे उसमें से कहां से आंसर दोगे। तो आपका समेटिव असेसमेंट है। तो यहां पर मैं आपका असेसमेंट सही प्रकार से कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, पता नहीं हजारों मैसेज की किस भीड़ में आप दबे हो, तो इसलिए समेटिव असेसमेंट आपका ठीक नहीं माना जाता। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने भी कही है कि जितना हो सके समेटिव असेसमेंट को कम से कम किया जाए, ठीक है। चलिए अब समेटिव असेसमेंट के लिए प्रश्न पत्र तैयार करते समय, यानी कि क्वेश्चन पेपर तैयार करना समेटिव असेसमेंट के लिए, यानी मान लीजिए बच्चे के लिए ईयरली एग्जाम हो गए, यानी कि बच्चे के लिए जो वार्षिक परीक्षा होती है, ठीक है, बच्चे के लिए जो वार्षिक परीक्षा होती है जिससे पता चलता है कि बच्चा कितना परफॉर्मेंस दे रहा है, बच्चा पेस पास है यहाँ पर फेल है, ठीक है। तो फेल तो हम कर ही नहीं सकते शुरुआत की क्लास में। तो ये वार्षिक परीक्षा क्वेश्चन पेपर तैयार करना है, बताओ भाई किस पर जोर दोगे? प्रश्न पत्र की लंबाई और उसके उद्देश्यों पर। अबे भाई उद्देश्य पर तो जोर देंगे, लेकिन लंबाई का क्या फायदा कि नहीं इतनी लंबाई रखेंगे, इतनी ज्यादा लंबाई रखेंगे, ठीक है। अगला है प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर की सामग्री कवरेज और आपके उद्देश्य की बात करेंगे, बिल्कुल ठीक बात है। देखिए किसकी बात करेंगे? आपके कंटेंट की, कि किस प्रकार के क्वेश्चन बच्चों से पूछने हैं ताकि हमें पता लग सके कि बच्चों को हमने पूरे साल भर के अंदर जो पढ़ाया है उसमें से बच्चा कितना सीखा, ठीक है। तो आपको ये करना पड़ेगा और उद्देश्य तो आपको करने ही करने हैं, ठीक है। तो आंसर अभी तक सेकंड ठीक है। क्वेश्चन पेपर के कुल अंक और कंटेंट कवरेज, कुल अंक से हमारा कुछ मतलब ही नहीं है, ठीक है, वरना सीधा होता था सौ में से जो तैंतीस लाएगा वो पास है और दूसरा यहाँ पर फेल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पेपर की लंबाई और कुल अंक, ये भी गलत है, सेकंड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। आपको अपने स्कूल के क्वेश्चन पेपर की याद आ गई ना, कैसा होता था आपको, सरकारी के अंदर कैसा मिलता था, ठीक है। चलिए अब आपके सामने आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन। और सरकारी स्कूल के अंदर छोटी क्लास के अंदर आपने क्वेश्चन पेपर करा था, कैसे करते थे उसको, टीचर ही बैठता था। अच्छा ये भी नहीं पता, दो लगते होंगे कान के ऊपर कि भर इसको सही सही से, क्यों वो सभी पेपर टीचर को करवाने पड़ते हैं। उन टीचर जब उन पेपर को कराते हैं तो उसकी रिपोर्ट आगे तक जाती है, ठीक है, और आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल से होते हुए पूरे स्टेट की ये बनती है और फिर एक रिकॉर्ड आता है कि पूरे प्रदेश में इतने बच्चों ने पेपर दिया और इतनों ने पास करा, और ज्यादातर कोशिश रहती है सभी को पास करवा देते हैं अच्छे नंबर से, ठीक है। तो ऐसे ही पेपर दिया होगा आपने, मुझे पता है, ठीक है, प्राइमरी के अंदर सब ऐसे ही करते थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन आपको दिया है, क्लास थर्ड के जो बच्चे हैं उनके लिए ईवीएस में निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का परिणाम यानी लर्निंग आपके आउटकम्स नहीं है। देखिए कहा गया भाई लर्निंग आउटकम्स, ये रहा लर्निंग आउटकम्स। लर्निंग आउटकम्स आपके हर सब्जेक्ट के लिए होते हैं, ईवीएस के लिए होते हैं, मैथमेटिक्स के लिए होते हैं, लैंग्वेज के लिए होते हैं। लर्निंग आउटकम्स का मतलब है बेसिकली बच्चों को जो हमने पढ़ाया, जो बच्चों ने चीजें लर्न करी, जो बच्चों ने यहाँ पर सीखा, वो कितना यहाँ पर चीजों को सीख पाया है, ठीक है। तो इसी से पता चलता है लर्निंग आउटकम्स का। देखिए मैंने आपको एक आ, अपनी ट्रेनिंग के बारे में बताया था, एक और ट्रेनिंग में मैं इन्वॉल्व हुआ था और वो जो ट्रेनिंग थी, ठीक है, वो ट्रेनिंग थी लर्निंग आउटकम्स। I think मेरी सेकंड ट्रेनिंग थी जॉब के बाद जो थी वो, वो थी लर्निंग आउटकम्स पर ही थी, ठीक है। तो वहां पर देखा जाता था कि मतलब हर सब्जेक्ट में कितने मतलब लर्निंग आउटकम्स यहाँ पर प्राप्त हो रहे हैं। अगर मैं आपको यहाँ पर चीजें पढ़ा रहा हूँ, कोई भी सब्जेक्ट यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ और बाद में आपका टेस्ट लेता हूँ, जानकारी लेता हूँ, आपसे क्वेश्चन पुटअप करता हूँ, उसके बाद देखता हूँ आपको चीज कितनी आई है कितनी नहीं आई है। तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपके पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लर्निंग आउटकम्स है, ठीक है। और मैथमेटिक्स के लर्निंग आउटकम्स थोड़े आपको टफ बैठेंगे अगर मेरी चीज आपने नहीं सीखी तो, ठीक है। तो ईवीएस के लिए लर्निंग आउटकम्स इसने पूछा क्या नहीं है। अच्छा क्वेश्चन नेगेटिव पूछा है कि क्या नहीं है ईवीएस के लिए लर्निंग आउटकम्स। देखते हैं भाई, अच्छे और बुरे स्पर्श पर अपनी राय व्यक्त करना लर्निंग आउटकम्स है, अच्छे और बुरे स्पर्श पर अपनी राय, अच्छा और बुरा, यानी यहां पर बात हो रही है आपके गुड एंड बैड टच की बात हो रही है। देखिए जब भी, भी मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ या आप लोगों से सीटेट के बाद जो मेन एग्जाम के लिए बच्चे पढ़ते हैं, एक क्वेश्चन ये आता है कि जो आपके शुरुआत के जो प्राइमरी क्लास के बच्चे होता है, छोटा बच्चा होता है, अगर छोटे बच्चों के साथ कुछ भी दुर्घटना मतलब होती है फिजिकली तौर पर मतलब उसका आ, किसी प्रकार से शोषण किया जा रहा है या कुछ और किया जा रहा है। हालांकि आपका पोक्सो एक्ट है, तो पोक्सो एक्ट के अंदर आपको पता है बेल भी नहीं मिलती, ठीक है। तो पोक्सो एक्ट के अंदर बहुत सारी आपकी धाराएं भी आपकी लिखी हुई है कि किस किस प्रकार की धारा हो सकती है, ठीक है। तो पोक्सो एक्ट के थ्रू भी लोगों के अंदर डर है, ठीक है। बट पोक्सो एक्ट तो हो गया, कानून तो हो गया, बट यहाँ पर पेरेंट्स की भी तो कुछ जिम्मेदारी है। तो घर के अंदर आपके जो छोटे बच्चे होते हैं ना, आप लोग उन्हें एटलीस्ट गुड टच और बैड टच के बारे में सिखा सकते हो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल लड़का हो या लड़की हो, कोई भी हो, ठीक है। इसमें ये मत करना कि खाली सिर्फ छोटी बच्चों के लिए होता है। मान लीजिए कोई भी आपके घर के अंदर बच्चा है तो आप उसको सिखाइए कि मतलब अगर आपको कोई इस तरीके से आपके इन्हीं हिस्से पर या पैर के इस बीच के हिस्से पर कोई आपको इस प्रकार से टच कर रहा है तो बेटा सबसे पहले आकर मुझे बताइए, ठीक है। टीचर इस चीज को भी ये नहीं कह सकता इस बात को, क्योंकि अभी जो सेक्स एजुकेशन होती है तो सेक्स एजुकेशन की बात हमारे सिलेबस के अंदर नहीं दी हुई है और ना ही अभी इसे किसी प्रकार के करिकुलम के अंदर ऐड किया हुआ है। हालांकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंदर इसके ऊपर बात होनी चाहिए थी, ठीक है। तो यहाँ पर हम अपने बच्चों को गुड टच और बैड टच के बारे में सिखा सकते हैं ताकि अपने जो बच्चे रहते हैं उनको किसी भी प्रकार की दुर्घटना से बचाया जा सके, क्योंकि छोटा बच्चा फिर कुछ ऐसा होता है तो फिर डिप्रेशन में आ जाता है। और आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है कि अगर बच्चे के साथ बचपन में कोई इस प्रकार की कोई घटना होती है तो बाकी के उसके जीवन के काल में वो उसको जरूर प्रभावित करती है। ये क्वेश्चन आपके सीडीपी में पूछा गया था, ठीक है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है। ये आपका अलग का मैटर है, सरकार का मैटर है, ठीक है। हालांकि इसके ऊपर होनी चाहिए चर्चा। अगला है देखे गए अनुभव या किए गए अनुभव मुद्दों पर आवाज उठाना और समाज की प्रथाओं से संबंधित करना, जैसे संसाधनों के स्वामित्व में भेदभाव, मतलब जो रिसोर्सेज है हमारे देश के अंदर, ठीक है, या जहां पर भी मतलब जो लोग रहते हैं, तो रिसोर्सेज के बीच में कोई भेदभाव ना हो, लड़के लड़कियों के बीच में ना हो, धर्म के आधार पर भेदभाव ना हो, जातियों के आधार पर भेदभाव ना हो, भाषा के आधार पर भेदभाव ना हो, जितने भी बच्चे हैं सब समान है, किसके बीच में कोई भेदभाव नहीं करना। जो रिसोर्स बच्चे को मिले वो सभी को मिले, बराबर मात्रा में मिले, ठीक है। तो ये आपका क्या काम करना है, आवाज उठाना और समाज की प्रथाओं से संबंधित, ठीक है भाई। अगला दिया हुआ है कुछ स्थानीय इंडोर आउटडोर खेलों में नियमों का अवलोकन करना, ठीक है, या फिर कक्षा की दिशाओं की पहचान करना। अब देखो लर्निंग आउटकम्स कौन आपका नहीं है वो आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, कक्षा की दिशाओं की पहचान करना, कुछ स्थानीय इंडोर आउटडोर खेलों में नियमों का अवलोकन करना। इंडोर गेम जो आप लोग घर के अंदर खेलते हो और जो आपके आउटडोर गेम जो आपके घर के बाहर खेलते हो। और आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, आप लोग जा रहे हो बीबी के साथ यहाँ पर जा रहे हो, यानी कि आप इसमें जो ये आवाज की मैंने बात करी, आवाज उठाने की बात करी, ठीक है, आवाज उठाना और समाज की प्रथाओं से संबंधित जैसे स्वामित्व के में भेदभाव करना, भेदभाव आपको नहीं करना। मैंने बताया ना सभी बच्चा आपके लिए इक्वल है, किसी प्रकार की भेदभाव आपको नहीं करना है, ठीक है। चलिए सेकंड आपका हो गया, अगले की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन, देखते हैं भाई इसका आंसर आप लोग क्या दोगे, ठीक है, ठीक है भाई।
अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि आपको क्लास थर्ड से लेकर फिफ्थ तक के अपने विद्यार्थियों के लिए ईवीएस की जो पाठ्य पुस्तक है उसका चयन करना है। तो इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड सबसे उपयुक्त होगा? अब देखो, जितनी भी टेक्स्ट बुक यानी कि जो आपकी पाठ्य पुस्तकें होती है, जो आपके एनसीईआरटी की पढ़ाई जाती है, आपको प्राइमरी क्लास के लिए पढ़ाई जाती है, ठीक है, उसमें आपको ध्यान रखना है कि बच्चे को जो पाठ्य पुस्तक हो बच्चों के अकॉर्डिंग बने, बच्चा इंटरेस्ट ले सके, बच्चा उसको पढ़ सके। एक किताब बच्चों के सामने ब्लैक एंड व्हाइट, कोई फोटो वोटो नहीं है, रंगीन नहीं है, उसकी लैंग्वेज भी हार्ड है, बच्चा फेंक के मारेगा, पढ़ा के दिखा लो कितनी, ठीक है। और अगर कोई लैंग्वेज बनी होगी, कार्टून बने होंगे किताब के अंदर और इजी लैंग्वेज होगी, बच्चा उसमें इंटरेस्ट लेगा यहाँ पर आपका, ठीक है। अब बताओ कौन सा मानदंड सबसे उपयुक्त है वो आपको बताना है। चलो भाई देखते हैं। पुस्तकों में चित्र बड़े और रंगीन होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए भाई। आपके क्या होने चाहिए, जो आपके ड्राइंग बनी होती है वो आपके होनी चाहिए और रंगीन भी होनी चाहिए, बच्चा इसमें इंटरेस्ट लेता है, तो बिल्कुल ठीक है पहला यहाँ पर। दूसरा है भाषा सरल होनी चाहिए और स्टूडेंट्स के मानसिक स्तर के अनुसार होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, दूसरा भी ठीक है। सबसे उपयुक्त कौन सा होगा यहाँ पर? दोनों ही ठीक है आपके, कि बच्चे के मानसिक लेवल के अकॉर्डिंग उसकी भाषा होनी चाहिए जो किताब की लैंग्वेज है। पता चला, अब मान लीजिए आप लोग कोई किताब पढ़ रहे हो, सीटेट के लिए पढ़ रहे हो, मार्केट में लेकर आ जाओ किताब, जो कंसेप्ट मैं आपको समझाता हूँ चाहे यूट्यूब पर चाहे पेड क्लास में, किताब में आपको समझ में नहीं आने के कितने जोर लगा लेना, ठीक है। तो आपके सामने जो भी किताब होनी चाहिए वो बच्चों की क्षमता के अकॉर्डिंग और खासकर उसके जो सब्जेक्ट है, टॉपिक है, उसके जीवन से कनेक्टेड होनी चाहिए, ठीक है। दोनों ठीक हो गए। पाठ्य पुस्तकों को सचित्र और विद्यार्थियों के लिए आकर्षक होना चाहिए, ठीक है भाई, अट्रैक्टिव होना चाहिए ताकि छोटा बच्चा इंटरेस्ट ले। यहाँ पर छोटा बच्चा है, ध्यान रखो, क्लास थर्ड से फिफ्थ तक का बच्चा है, प्राइमरी क्लास का बच्चा है। पाठ्य पुस्तकें जो होती है वो बाल उन्मुख होनी चाहिए तथा जेंडर, जाति, वर्ग और धर्म के आधार पर किसी भी रूढ़िवादिता या अपमानजनक व्यवहार से रहित होना चाहिए। सबसे उपयुक्त अगर इसने आंसर पूछा कौन सा सबसे उपयुक्त, तो सबसे उपयुक्त आंसर ये हो जाएगा, ऊपर के तीन भी आपके ठीक है, लेकिन सबसे उपयुक्त ये हो जाएगा कि चाइल्ड ओरिएंटेड होने चाहिए, जिसमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो आंसर नंबर फोर्थ आपके ठीक हो जाएंगे, सबसे उपयुक्त की अगर बात करी जा रही है तो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। पढ़ते हैं भाई अभी कथन, पिछली बार हिंदी के अंदर इतने कथन पढ़ाए दिमाग खराब हो गया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने अभिकथन यानी अजर्शन। प्राइमरी लेवल पर ईवीएस में सब्जेक्ट के बजाय थीम है, बिल्कुल ठीक बात है। आप लोग देखते हो ईवीएस में जो है ना पर्टिकुलर कोई सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है, कि मतलब ये टॉपिक आपको पढ़ाना है, ये चैप्टर पढ़ाना है, ये सिलेबस पढ़ाना है। बहुत से बच्चे कहते हैं सर ईवीएस का क्या सिलेबस है, अरे भाई कोई सिलेबस है ही नहीं। <laughs> कोई आपसे पूछे ईवीएस का क्या सिलेबस है, है ही नहीं भाई कोई सिलेबस। ईवीएस का सिलेबस आपको छह थीम पर आधारित है, ठीक है। तो ईवीएस का कोई सिलेबस निर्धारित नहीं किया गया है। तो आपका सब्जेक्ट के बजाय थीम है, बिल्कुल ठीक बात है। अब इसमें कारण यानी रीजन दिया है कि सब्जेक्ट की तुलना में थीम आधारित ईवीएस सीखना शिक्षकों और विद्यार्थियों के लिए आसान है। देखो, अगर यहाँ पर बच्चों की बात होती तो मैं थोड़ा इसके साथ यहाँ पर चला जाता। इसने भाई साहब ने कह दी शिक्षकों के लिए भी आसान है। जिस भी एग्जाम में, टीचिंग के किसी भी एग्जाम में आप बैठो, जहां पर टीचर को सहूलियत देने की बात हो, टीचर को आराम देने की बात हो, या टीचर के लिए कोई हक की बात हो, तो देखते गलत काट देना। क्या हो सर अपनी बिरादरी के साथ धोखा कर रहे हो? बिल्कुल धोखा कर रहे हैं, क्योंकि शिक्षकों को किसी प्रकार का आराम नहीं देना, इनके लिए किसी प्रकार की सुविधा नहीं रखनी। जितनी भी आराम सुविधा सब संसाधन है वो किसके लिए देने हैं? बच्चों के लिए, विद्यार्थियों के लिए देने हैं, ठीक है। तो ये काम आपको करना है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। ए ठीक है, लेकिन ये आपका गलत है। अब क्या हो गया सर, हमारे स्कूल में तो टीचर आराम करते थे, भाई उस टाइम पर उन्हें कोई कहने वाला नहीं था, ठीक है। आप लोगों से किसी ने कंधे वंधे पैर वैर भी दबवाए होंगे, ऐसे भी टीचर है, ठीक है। तो आज की डेट के अंदर आपको इस बात का ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, आपके स्कूल में था कोई ऐसा टीचर, ठीक है, जो आते क्लास में सो जाता हो या ध्यान ना देता हो या दो चार बच्चों से कंधे या पैर दबवाता हो, होंगे, ठीक है। और वो चेले चपाटे जो बच्चे रहते थे तो टीचर के फेवरेट रहते थे, ठीक है, उनको कुछ कहते भी नहीं थे। गवर्नमेंट स्कूल में तो शायद प्रैक्टिकल नंबर भी एक्स्ट्रा देता था ऐसा टीचर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा, ठीक है। नाम मत बताना कमेंट बॉक्स में, वरना सबकी पोल खुल जाएगी, एक एक करके मैं सभी के यहाँ पर नाम ले दूंगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। आप ईवीएस के स्टूडेंट्स के लिए व्यवहारिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना चाहते हैं, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया सबसे उपयुक्त होगी जहां पर बच्चा व्यवहारिक क्रिया कर सके, ठीक है, हैंड्स ऑन एक्टिविटीज कर सकते हैं। बताओ सबसे बढ़िया कौन सी होगी? ग्लोब से नक्शा पढ़ना, इसमें कौन सी क्रिया होगी? ग्लोब दिखाया नक्शा पढ़ दिया, इसको तो छोड़ो। विभिन्न देशों के सिक्के कलेक्ट करना, ठीक है, सिक्के तो हम कलेक्ट करते थे, ठीक है, और कंचे भी कलेक्ट करते थे, ऐसे जो कंचे आते हैं वो आते थे, हीरो हीरोइन के जो फोटो आते थे, और डब्ल्यू डब्ल्यू के कार्ड आते थे, अंडरटेकर, ब्रोक लेसनर, ठीक है, क्या आजकल जो चल रहा है रोमन रेंज जो आपका चल रहा है, ठीक है, तो इनके कार्ड कलेक्ट करते थे। तो इनसे कौन सी यहाँ पर व्यवहारिक गतिविधियां होगी? कुछ भी नहीं हो गई व्यवहारिक गतिविधियां, ठीक है। उपलब्ध सामग्री से ईवीएस किट विकसित करना, ठीक है, ये आपका ठीक है कि जो भी आपके सामने यहाँ पर मटेरियल है उससे आपकी ईवीएस की किट विकसित करना है। ईवीएस की किट के अंदर वो सभी चीजें आ जाती है, जैसे मान लीजिए कोई पर्टिकुलर आपकी फोटो बनी हुई है, बुकलेट यहाँ पर बनी हुई है, पेड़ पौधों की कुछ ड्राइंग उसके अंदर बनी हुई है, या कुछ और टूल आ गए, तो ये विकसित करना, इसमें बच्चा एक्टिविटी के अंदर इंगेज होगा और सबसे बढ़िया तरीका आपका यही रहेगा। एक चार्ट पर विभिन्न पौधों के भागों का चित्र बनाना, गलत, आंसर थर्ड सी हो जाएगा। ऐसे हम लोग स्कूल के अंदर बनाते थे, हमारे जो मैडम रहती थी वो हमें बन, बनवाती थी, ड्राइंग बनवाती थी, और पता है मुझे सिर्फ एक ही ड्राइंग आती थी, वो आती थी कमल का फूल। ले दे के मैं बस ऐसे, अब तो मेरे से ये भी नहीं बनेगा कमल का फूल, तो ले दे के मेरे से ऐसे एक कमल का फूल बनता था बस, और कुछ नहीं बनता था इसके अलावा, ठीक है। इस प्रकार से मैं बस कमल का फूल बनाना आता था और कुछ नहीं आता था। या वो आता था एक, क्या नाम है, आ, एक सीरियल आता था, उसमें एक किरदार आता था पिकाचू का, आपने देखा होगा, या उसकी ड्राइंग में बना देता था। और पता है इनको मैं कैसे बनाता था? मैं एक पेपर लेता था, पेपर लेने के बाद उसको किताब पर रखा, किसी भी पिक्चर पर रखा और फिर उसको ऐसे कर देता, छाप देता था। तो टीचर सोचती थी वाह कितनी बढ़िया ड्राइंग करता है, जबकि मैं छाप कर ले जाता था, अपने सर पर लगा लेता था, तेल लगा रहता था, उससे छाप लेता था। I hope आप लोगों ने भी छाप कर ऐसी ड्राइंग जरूर करी होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। बताओ कितने लोग छाप कर करते हैं जो ड्राइंग करते हैं। आपके स्कूल के अंदर बहुत बच्चे मिलेंगे जब आप लोग टीचर बन जाओगे जो छाप कर ड्राइंग करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है formative assessment of EVS is, कि जो आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट है ईवीएस का वो क्या है। समेटिव असेसमेंट ऊपर चला गया जो आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस खत्म होने के बाद होता है। फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान होता है। जैसे अभी मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, बताओ भाई छापाखोर कितने कितने लोगों ने छापे मारे हैं, छापे मार मार कर ड्राइंग बनाई है। मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, अगर आप लोग बता रहे हो कि सर ये क्या होता है तो मुझे पता चल जाएगा इन्हें कुछ नहीं पता, इसका मतलब ये हमारे वाली जनरेशन के नहीं है, सीधे साधे बच्चे हैं। अगर बताएंगे सर हमें छापाखोर, हमने छापे मारे थे ड्राइंग के, मैं समझ जाऊंगा ये है अपने वाले जो है खिलाड़ी आदमी, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या होगा, अभी जो हमारा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस चल रहा है उसके दौरान मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा और क्वेश्चन मिलने के बाद आपने आंसर दे दिया, वो सही है गलत है वो बाद की चीज है, बट मैंने आपका असेसमेंट कर लिया, तो ये फॉर्मेटिव असेसमेंट है। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या है? असेसमेंट फॉर लर्निंग, देखिए एफ फोर फोर और एफ फोर फॉर्मेटिव, ये बात आपको ध्यान रखना, ठीक है। फॉर्मेटिव असेसमेंट जो आपका रहता है उसी का एक आपका टाइप है असेसमेंट फॉर लर्निंग, जो आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान चलता है। असेसमेंट ऑफ जो लर्निंग होता है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग होता है आपका समेटिव असेसमेंट का, किसका? ये होता है आपका समेटिव असेसमेंट का, ठीक है भाई। आगे लिख लेना, ड्राइंग खराब है। Assessment as learning, assessment as learning, assessment as learning भी हो जाएगा जिसमें बच्चा अपना मूल्यांकन खुद से करता है, ठीक है। तो ये आपके ए और सी सही हो जाएंगे, ये आपका बी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर आपका ए सी का है भाई, ए सी, ए सी हो जाएगा, ठीक है। सर्दी हो रही है तो सर्दी में एसी चला सकते हो, आपका थर्ड आंसर यहाँ पर ठीक हो जाएगा। I hope आप लोग इसके साथ जा रहे हो, ठीक है। सर मैं तो ऐसे ही मत बनाती थी। अच्छा तुम्हारी ड्राइंग अच्छी होगी, लड़कियों की ड्राइंग अच्छी होती है। अब क्या हो गया सर जेंडर स्टीरियोटाइप, एक तो ऐसी ऐसी चीजें मतलब मैं क्लासरूम में बता देता हूँ वो सारी मेरे ऊपर ही आती है। ज्यादातर देखा जाता है लड़कियों की ड्राइंग अच्छी होती थी, अच्छी प्रकार से बनाती थी, ठीक है। मैं अपने क्लास के अंदर जैसे कुछ लड़कियां रहती थी तो उनको कुछ पैसे दे दिए या कभी उनसे कॉपी भरवानी होती थी तो वो भी करवाता था। अब क्या हो गया सर आप बचपन में तो पढ़ते नहीं थे, फिर पढ़े कब थे, उसके बाद पढ़ना स्टार्ट करा था, ठीक है। <laughs> तो बचपन ऐसे ही गया था, खतरनाक। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने दिया हुआ है, ठीक है। वैसे स्कूल भी अपना ही था तो कोई दिक्कत होती नहीं थी, ठीक है, कि कोई हमें डांट सके या कुछ ऐसी चीज। अगला क्वेश्चन आपके सामने देखते हैं कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए, पढ़ते हैं और सही विकल्प का चयन करिए, करते हैं भाई।
अभिकथन यानी कि अजर्शन, अब इसके बारे में क्या दिया हुआ है, ईवीएस में क्षेत्र भ्रमण, यानी कि यहां पर बात हो रही है आपके फील्ड ट्रिप की बात हो रही है। देखो ईवीएस को सिखाने का एक सबसे बेस्ट तरीका माना जाता है आपका फील्ड ट्रिप। पहले जरा इसके बारे में समझिए। देख लिए भाई मैंने जो जो आप लोगों ने हाथ खड़े करे हैं। <laughs> तो फील्ड ट्रिप, फील्ड ट्रिप क्या है, ठीक है, आपको इसके नाम से समझ में आ रहा है फील्ड ट्रिप। और वाली ट्रिप नहीं है जो आपको गवर्नमेंट स्कूल के जो बच्चों को बसों में लाद लाद के जबरदस्ती चलो भाई चलो तुम्हें कहीं घुमाने ले जा रहे हैं, लाल किला घुमा देंगे, ताजमहल तुम्हें कहीं घुमा देंगे, उस वाली फील्ड ट्रिप की यहाँ पर बात नहीं हो रही। गए हो ना फील्ड ट्रिप पर अपने स्कूल के अंदर, कितने बच्चे गए हो, हाथ खड़ा करो। फील्ड ट्रिप के अंदर कौन कौन गया है? सरकारी स्कूल की तो कई कई बसें लगी रहती है, ठीक है, और सरकारी स्कूल के बच्चे इतने अबदार है, इतने शैतान है भाई, फील्ड ट्रिप पे जाके कोई कोई कुछ तोड़ता है, कोई जू में ले जाएंगे तो पत्थर मारता फिरता है उनको जानवर के, बहुत खतरनाक है। प्राइवेट स्कूल के फील्ड ट्रिप पर जो जैसे इस प्रकार की एक्टिविटी में जाते थे, प्राइवेट स्कूल वाले पहले उनसे पैसे लेते थे, उन्हीं पैसों से उनका नाश्ता पानी कराते थे। इससे क्या होता है, बच्चा बाहर की चीजों के बारे में ऑब्जर्व करता है, अवलोकन करता है कि मान लीजिए पेड़ पौधे है, ये पर्टिकुलर जगह है, तो ये मकसद रहता है। प्राइवेट स्कूल का क्या मकसद रहता है, पैसा, ठीक है। <laughs> तो आपको ध्यान रखना है जो आपका फील्ड ट्रिप होता है, क्षेत्र भ्रमण होता है, ईवीएस को सिखाने का सबसे बढ़िया आपका संसाधन यानी मेथड आपका माना जाता है फील्ड ट्रिप। फॉर एग्जाम्पल बच्चों को आपको पेड़ पौधे के बारे में समझाना है, तो आपके माइंड के अंदर आया कि बच्चों को फील्ड ट्रिप ले जानी है, तो आपने क्या काम करा, स्कूल के पास में जो भी पार्क होगा वहां पर आप लोग वहां लेकर गए बच्चों को, अलग अलग प्रकार के पौधे दिखा दिए, ठीक है, कि ये देखो ये पौधा है, ये पौधा कितना बड़ा है, इसका तना कितना बड़ा है, ये पौधा है, ये देखो कितना है, इस पौधे पर देखो ये निशान लगा हुआ है, ठीक है, तो ये निशान, ये दूसरे ग्रह से एलियन आते हैं, दो प्रकार के एलियन एक साथ बैठते हैं और इस प्रकार से क्रॉस मार के जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार की चीजें बताई जाती है फील्ड ट्रिप में, तो बच्चा प्रत्यक्ष रूप से यानी डायरेक्ट रूप से चीजों को यहाँ पर सीखता है, ठीक है। तो इसलिए फील्ड ट्रिप सबसे बढ़िया तरीका रहता है। ईवीएस में फील्ड ट्रिप प्रभावी शिक्षण शास्त्रीय रणनीति है, बिल्कुल ठीक आंसर ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला इसमें कारण यानी रीजन दिया है कि फील्ड ट्रिप वस्तुओं और घटनाओं को स्थानों की याददाश्त को बढ़ावा देता है। गलत। देखो आप कहोगे सर हमें तो बहुत चीजें याद है जब हम लोग फील्ड ट्रिप पे जाते थे, लेकिन याददाश्त बढ़ाना मकसद नहीं है, यहाँ पर बच्चों को प्रत्यक्ष रूप से उनको नॉलेज देना यहाँ पर मकसद है। तो भाई आपका ये ठीक है और ये कारण इसके अंदर आपका गलत है, ठीक है। समझ गए एलियन के बारे में, आप में से भी होंगे बहुत सारे एलियन ऐसे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा देखो अब ये जितने क्वेश्चन थे आपके पेडागोजी के क्वेश्चन थे, तो पेडागोजी के क्वेश्चन यहाँ पर आपके खत्म हो गए। अब यहाँ पर शुरू होते हैं आपके कंटेंट के क्वेश्चन, ठीक है। अब कंटेंट के क्वेश्चन के ऊपर नजर डालते हैं क्योंकि आधे के अंदर आपकी पेडागोजी आती है और आधे के अंदर आपका कंटेंट होता है, इसके ऊपर आप नजर डाल लेते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, चलिए अब आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन आ गया। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आना ही आना होता है। आपकी एनसीईआरटी की किताब में सबसे लास्ट के पेज में एक मैप बना हुआ है, इंडिया का मैप बना हुआ है, तो वहां से आपके क्वेश्चन एग्जाम में आता है। बंगाल की खाड़ी के नजदीक कौन सा राज्य है, अरब सागर के नजदीक में कौन सा राज्य है, गुजरात के नजदीक में कौन सा राज्य है, अलाना के फलाना में कौन सा राज्य है, मतलब हमारे देश के जो स्टेट है वो कौन सी किस भौगोलिक स्थिति में पड़ते हैं उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो अपना एक मैप, इंडिया का मैप मोबाइल में डाउनलोड कर लेना, एक नंबर आपका हो जाएगा। अब जैसे इसने एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछा, हमेशा पूछता है एक नंबर का, इसको ध्यान रख लेना। क्वेश्चन पूछा कि गुजरात के सापेक्ष, किसके, गुजरात के सापेक्ष उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी और आंध्र प्रदेश क्रम से क्या स्थिति है। तो जरा मैं मैप को खोल लेता हूं, उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या स्थिति पड़ती है किसके, गुजरात के सापेक्ष यूपी और दूसरा क्या था भैया आपका, यूपी और आंध्र प्रदेश। चलो भाई इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। ये रहा आपके सामने मैप, मैप के अंदर क्या दिया है, गुजरात। तो भाई गुजरात कहाँ है, ये रहा आपका गुजरात, ठीक है, ये रहा आपका गुजरात। अब जिसके भी सापेक्ष पूछे वही से अपना डायरेक्शन बना दो, ठीक है, वही आपके यहाँ पे डायरेक्शन बना दो, हमने डायरेक्शन बना दिए। ये क्या होता है, ईस्ट, ये क्या होता है, वेस्ट, ये क्या होता है, नॉर्थ, ये क्या होता है, साउथ, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ठीक है, ये आप लोग समझ गए। उसके अलावा ये होता है आपका साउथ ईस्ट, ये होता है आपका नॉर्थ ईस्ट, ये होता है आपका आ, कहा गया भाई आपका नॉर्थ वेस्ट, ठीक है, और ये होता है आपका साउथ वेस्ट। बस ये आपको चीज ध्यान रखनी है, आपका एग्जाम में एक नंबर पक्का। अब इस भाई साहब ने गुजरात के सापेक्ष पूछा था, तो ये रहा गुजरात। गुजरात के सापेक्ष क्या पूछा था, एक तो यूपी था और एक आंध्र प्रदेश था। यूपी कहा बताओ भाई, उत्तर प्रदेश वालों, यूपी वालों, ये रहा यूपी आपका, यूपी हमारा यूपी। तो ये कौन सी लाइन चल रही है, ये चल रही है नॉर्थ ईस्ट वाली। तो यूपी क्या हो जाएगा, यूपी हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट। तो यूपी तो मिल गया हमें नॉर्थ ईस्ट, बताओ यूपी वालों जल्दी, नॉर्थ ईस्ट हो गया। दूसरा उसने क्या पूछी, दूसरा उसने पूछा आपकी आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का है, ये रहा आपका आंध्र प्रदेश। तो यहां पर जा रही है साउथ ईस्ट जा रही है, कौन सी जा रही है, यहां पर जा रही है आपकी साउथ ईस्ट। तो नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट, ये आपका आंसर यहां पर से हो जाएगा। नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट देख लो, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट और नहीं नहीं सॉरी साउथ वेस्ट, अरे ये तो साउथ वो है ना, साउथ ईस्ट है ना, आंध्र प्रदेश ही तो पूछा था, कौन सा पूछा था, आंध्र प्रदेश ही पूछा है भाई आपका। East west north south, Gujarat से Andhra Pradesh, south east, north east और साउथ ईस्ट किसमें है, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट, ये रहा आपका नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट, ठीक है। तो थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, क्या हो जाएगा, थर्ड आंसर यहां पर सही हो जाएगा। आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो, थर्ड के साथ यहां पर जा रहे हो। तो आप लोगों ने देखा इस क्वेश्चन के अंदर कुछ भी नहीं था, बस हमको इंडिया के मैप के बारे में पता होना चाहिए और आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। ये मैप की नॉलेज आप लोग रख लेना और जिस भी स्टेट के बारे में पूछे उसके बारे में बता देना। या फिर आपसे पूछ सकता है बंगाल की खाड़ी के निकट में कौन कौन से राज्य है, या पूछ सकता है अरब सागर के नजदीक में कौन कौन से राज्य है, ठीक है। इतना आसान सा क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछता है।
अगले क्वेश्चन के ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डाल लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर वो आपके सामने क्या दिया हुआ है उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि रामा प्रत्येक शाम को अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलता है, ठीक है, वह क्रिकेट खेलने में कौन सी ऊर्जा, कौन सी एनर्जी का यूज करता है। अब ये सिंपल सा क्वेश्चन है जो पहली बार आपके ईवीएस के अंदर पूछा गया। बताओ भाई, खेलने के दौरान कौन सी एनर्जी यूज होती है? लाइट एनर्जी जी नहीं, केमिकल एनर्जी जी नहीं, मस्कुलर एनर्जी यूज होती है, ठीक है। खेलने के दौरान तो आपकी मस्कुलर एनर्जी चलती है, तो आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। ये नया क्वेश्चन था जिसके लिए मतलब ये कह रहे थे कि वह पता नहीं कौन सा नया क्वेश्चन आ गया। एक और क्वेश्चन ये सामने आपकी स्क्रीन पर आया, जब हम ईंधन को जलाते हैं, ठीक है, यानी जब हम फ्यूल को जलाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है? तो क्या हमें केवल लाइट प्राप्त होती है? जी नहीं, हमें हीट और लाइट प्राप्त होती है, ठीक है। क्या होती है? हीट और हमें लाइट प्राप्त होती है। दूसरी बात, इसके साथ में आपका CO2 और वाटर भी आपको प्राप्त होता है। क्या होता है? CO2 और वाटर भी होता है, ठीक है। तो बिल्कुल ठीक आंसर आपने दिया, सेकंड आपका ठीक हो गया, ठीक है। अब क्या हो गया सर, वो क्या नाम है, जानवर पक्षी कहा गए वो नहीं पूछे गए क्या? आएंगे भैया आएंगे। अभी आपके एनसीईआरटी के शुरू होते हैं। देखिए क्वेश्चन आपके सामने आ गया, निम्नलिखित में से कौन सी असम में खाई जाने वाली चावलों की एक सामान्य किस्म है जो पकने के बाद चिपचिपी हो जाती है? देखो असम में एक त्योहार मनाया जाता है, कौन सा त्योहार मनाया जाता है? बिहू का त्योहार मनाया जाता है। कौन सा? असम में मनाया जाता है, बिहू का त्योहार मनाया जाता है, फसल को काटने पर मना, मनाया जाता है। तो वहां के लोग चावल की एक खास प्रकार की किस्म आती है, ठीक है, तो जिसको आपका बोरा चावल कहा जाता है, इसको पकाकर खाते हैं और आपस में सेलिब्रेट करते हैं। तो आंसर इसके अंदर आपका सेकंड यहाँ पर ठीक हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। बिहार राज्य के लोगों के लिए निम्नलिखित में से मधुमक्खी पालन कार्यक्रम आरंभ करने के लिए कौन सी सर्वश्रेष्ठ अवधि चुनी है? ये क्वेश्चन सीटेट के अंदर कई बार आया है, इसलिए मैं कहता हूं सीटेट के एग्जाम में आपके बहुत क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है और हर बार पूछा जाता है, बिल्कुल ठीक आप लोग बता रहे हो, अक्टूबर से दिसंबर कई बार सीटेट में पूछा हुआ क्वेश्चन है। बताओ यार ये मुश्किल क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, मैच द फॉलोइंग। तो चलो भाई मैच द फॉलोइंग करते हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ आपके सामने आइटम लिखे हुए, आइटम मतलब खाने की चीजें लिखी हुई है। आपके एनसीईआरटी किताब के अंदर कुछ पोएम यानी कि कविताएं दी हुई है और कुछ पहेलियां दी हुई है। तो आपको वो बच्चों को इसलिए दी जाती है तो ताकि बच्चा एंगेज हो सके और बच्चा क्रिएटिव तरीके से यहाँ पर सीख सके। तो उन कविताओं में से और वो जो आपकी पहेलियां होती है उन्हीं से रिलेटेड एग्जामिनर आपके सामने क्वेश्चन पूछने लगा है। तो अब जरा उनके ऊपर हम लोग नजर डाल लेते हैं क्या वो चीज है आपके सामने, ठीक है। चलो भाई नजर डाल लेते हैं। देखो यहां पर आपके सामने जीरा, केसर, मिर्च और लौंग लिखा है और इधर उनके बारे में उनकी कुछ विशेषता लिखी हुई है। चलिए भाई एक एक करके नजर डाल लेते हैं। पहला दिया हुआ है कील की तरह दिखता है। बताओ भाई कील की तरह कौन दिखता है? कील की तरह कौन दिखता है? इसके अंदर आप लोग बताइए कील की तरह कौन दिखता है? लौंग दिखता है, आई थिंक कील की तरह लौंग दिखता है ना, ठीक है। तो कील की तरह कौन दिखता है? लौंग दिखता है।
आपको बताना है कि दक्षिण अमेरिका से उत्पत्ति हुई। ये एनसीईआरटी के अंदर एक पूरी कविता दी हुई है, तो वहां पर बताया हुआ है कौन सी चीज कहां से आई, कैसे उत्पत्ति हुई, तो उसके बारे में दिया हुआ है। तो दक्षिण अमेरिका से किसकी उत्पत्ति हुई, जरा उसके बारे में नजर डाल लेते हैं। मिर्च की हुई आपकी, किसकी हुई? दक्षिण अमेरिका से आपकी मिर्च की हो गई। अगली बात करते हैं पीले रंग का कौन सा है इनमें से, बताओ भाई पीले रंग का कौन सा है? तो केसर हो जाएगा आपका पीले रंग का। और बचा क्या आपका? छोटा परंतु खुशबूदार, तो छोटा परंतु खुशबूदार आपका हो जाएगा जीरा, ठीक है। तो इस प्रकार से मैच द फॉलोइंग यहां पर आपके सामने बन गए। पहेलियों को याद कर लेना, जीरा के बारे में पूछ लिया जाता है, आ, जो आपके पक्षी होते हैं पक्षियों के बारे में पूछ लिया जाता है, जैसे कबूतर हो गया, चील हो गई, ठीक है, मोर के बारे में पूछ लिया जाता है। ऐसी पहेली आपके एनसीईआरटी में दी हुई है, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आता है, ठीक है। बाकी आप लोग आंसर देख लेना। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखो यार, दो क्वेश्चन आ गए इस बार आपके इंडिया के मैप से। पहला क्वेश्चन तो वही पूछ लिया आपको उत्तर प्रदेश उसके गुजरात के सापेक्ष। अगला क्वेश्चन पूछ लिया कि बंगाल की जो खाड़ी है उसका तटवर्ती राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है। तो चलिए भाई किसके सापेक्ष में पूछा है? बंगाल की खाड़ी। अभी ढूंढते हैं बंगाल की खाड़ी, इसको मैं हटा देता हूं। अगला क्वेश्चन आपके सामने लिया है बंगाल की खाड़ी। तो भाई बंगाल की खाड़ी आपको सामने दिख रही है, ये रही सारी आपकी कौन सी, ये रही सारी की सारी आपकी बंगाल की ये खाड़ी है, ये जो पूरी खाड़ी है। इसके तट में कौन कौन से राज्य है? एक तो भाई आपका तमिलनाडु हो गया, ठीक है, आंध्र प्रदेश हो गया, ये रहा आंध्र प्रदेश, उसके अलावा उड़ीसा हो गया, इन्हीं में से मिल जाएगा, हर बार इन्हीं में से क्वेश्चन मिलता है, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा। बताओ भाई आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा, पहला ही उड़ीसा है तो पहला आंसर आपका ठीक हो जाएगा। कभी कभी आपका पूछ लेता है कि आपका अरब सागर के नजदीक में कौन सा है, तो ये आपके केरल हो गया, कर्नाटक हो गया, गोवा हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ये आपके अरब सागर के नजदीक है। बताओ इसमें क्या है क्वेश्चन में करने के लिए, सिंपल सा क्वेश्चन है आपका, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब हम आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन 23 के ऊपर हम लोग यहाँ पर आ गए हैं। बहुत सही स्पीड से आप लोग यहाँ पर दे रहे हो, ठीक है, ठीक है भाई। सचिन सर बहुत दिनों के बाद आज क्लास ले रहे हैं सर, पेपर टू का साइंस भी करा दीजिए मैराथन। ठीक है भाई, साइंस का मैराथन यार देखो साइंस और सोशल साइंस इतने बड़े सब्जेक्ट होते हैं, मतलब वो मैराथन में कंप्लीट नहीं होने के। हाँ मैं झूठ बोल दूंगा कि हाँ मेरी एक मैराथन ले लो साइंस की या सोशल साइंस की और उसमें से पेपर आ जाएगा, तो झूठ तो बोल सकता हूँ जो कि मैं कभी बोलता नहीं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें या तो एनसीईआरटी से पढ़िए, सिक्स सेवन्थ एट क्लास की आप लोग एनसीईआरटी पढ़िए, सोशल साइंस और साइंस की, इनका जैसा सोशल साइंस होता है तो मैंने ज्योग्राफी की मैराथन ली थी यार, चार घंटे मैराथन मुझे सिर्फ ज्योग्राफी के लिए लग गए, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हो तीन उसके अंदर जो आपका ज्योग्राफी पॉलिटी हिस्ट्री होगा कितना टाइम लगता है, या साइंस वाले स्टूडेंट है उनको कितना टाइम लगेगा, अलग अलग फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह। तो उसका सबसे बढ़िया तरीका है एनसीईआरटी की किताब पढ़िए, साथ में पीवाईक्यू लगाइए, या फिर आप लोग बैच ज्वाइन कर सकते हो। बैच के अंदर आपको पर्टिकुलर जो टीचर मिलेंगे, हर सब्जेक्ट के टीचर मिलेंगे, कंटेंट मिलेगा, वो आप लोग कर सकते हो। क्योंकि पेपर टू का रिजल्ट आपका आ, बहुत लो जाने लगा है, इसका रीजन यही है कि जो बच्चे होते हैं इनको थोड़ा डिटेल में नहीं पढ़ पा रहे, तो कोर्स के माध्यम से आप इसको पढ़ सकते हो, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। बाकी की मैराथन क्लास में तो मैं कहता हूं कि आपको नहीं जरूरत हो रहा है, लेकिन कुछ सब्जेक्ट में जरूरत पड़ती है। अगला क्वेश्चन है कि जंगलों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। करते विचार, कुड़ुक भाषा में तोरांग का मतलब है जंगल, बिल्कुल जंगली तोरांग का मतलब होता है कुड़ुक भाषा में, ठीक है। झारखंड में ग्राम परिषद पंचायत लॉटरी के माध्यम से यह तय करते हैं कि किस परिवार को कृषि के लिए कितनी भूमि मिलेगी। झारखंड में तय नहीं करते भाई, आपके मिजोरम में कृषि के लिए लॉटरी सिस्टम लगाता है। कौन सा? मिजोरम में लॉटरी सिस्टम लगाता है कि किस परिवार को कितनी कृषि मिलेगी, ठीक है। तो मैंने इस बार मैं बार बार बताता हूँ, जैसे हमारे पश्चिम यूपी की तरफ है, जैसे जो मेरा जिला है, मैं बागपत का रहने वाला हूँ, ठीक है। बागपत में एक जगह है बड़ौत, तो बड़ौत के पास में मतलब थोड़ी सी दूर पर ही हमारा गाँव है। तो हमारे साइड तो भाई लठ चल जाते हैं, डंडे चल जाते हैं, अरे कि हल्का सा भी खेत की वो क्या बोलते हैं उसको, चक्रोड़, वो काट ली ना, वहां पर डंडे चल जाएंगे। बहुत लड़ाई होती है खेतों में कि देखो हमारा खेत थोड़ा सा काट लिया, थोड़ा सा काट लिया। मिजोरम के लोग लॉटरी माध्यम से निकालते हैं, मिलजुल कर खेती करते हैं, लेकिन हमारे साइड के आ जाओ भाई, इसने हमारी काटी, आ जाओ आज इनसे निपटेंगे, ठीक है। तो झारखंड में नहीं होता लॉटरी सिस्टम, मिजोरम में होता आपका, ये आपका गलत हो गया। अगला है जंगल अधिकार कानून 2007 उन लोगों को अधिकार दिलाता है जो कम से कम 15 नहीं 25 वर्षों से जंगल में रहते हैं, ऑप्शन गलत है, ठीक है। अगला है मिजोरम में लगभग तीन चौथाई लोग जंगलों से जुड़े, ये बिल्कुल ठीक है। आंसर आपका एडी हो गया। क्या आंसर हो जाएगा? आंसर आपका एडी आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक। आप लोग जा रहे हो, क्या कर रहे हो सर? आपका कोर्स लेना चाहते हैं, कैसे ले प्लीज बताइए। भाई प्ले स्टोर पे जाके SACHIN ACADEMY ऑफिशियल लिखना, वहां पर आपको मिल जाएगा, मेरी एप्लीकेशन मिल जाएगी, उसका पूरा प्रोसेस मैंने बताया हुआ है, यूट्यूब पर वीडियो भी उसकी मैंने डाली हुई है, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया आपके सामने स्क्रीन पर कि 24 ग्राम पर मिलीलीटर घनत्व यानी डेंसिटी और 6 मिलीलीटर आयतन वाली वस्तु का द्रव्यमान क्या होगा? क्या द्रव्यमान होगा? दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, दोनों का द्रव्यमान निकल जाएगा। अब ये दो तीन क्वेश्चन कुछ नहीं पूछे गए थे जो भी आपने देखा, वरना ये सब ये जंगल वंगल सब आपके एनसीईआरटी के अंदर दिए हुए, ठीक है। तो इन चीजों के लिए आपको थोड़ा सा मतलब ईवीएस से जुड़ी चीजों के बारे में पता होनी चाहिए, कुछ साइंस की टर्म पता होनी चाहिए, या और थोड़ा डिटेल में पर्यावरण अध्ययन के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। तो दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, चौबीस गुना छह मल्टीप्लाई कर दो, आपके सामने आंसर आ जाएगा छह चौका चौबीस का चार, दो बारह चौदह, एक सौ चवालीस का है, एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस ग्राम, ठीक है। चलो भाई बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, कोई आया? देखो तेजी या किट्टा होगा, रुक जाओ भाई, वो भांजे भांजे ने गेट दबाया, इसको लगा सौरभ। अगला क्वेश्चन देखे सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। सांपों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए करिए तथा निम्नलिखित में से गलत क्वेश्चन को चिन्हित करिए। बताओ भाई सांपों के बारे में, वे अपने भोजन शिकार को पूरा निगल जाते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। सांप क्या काम करता है? खाता नहीं है, चबाता नहीं है, अपने शिकार को पूरा निगल जाता है, ठीक है। तो ये बात तो बिल्कुल ठीक है। हमें गलत कथन को देखना है।
सांपों के दांत नुकीले होते हैं, बिल्कुल ठीक है, नुकीले होते हैं। और कैसे होते हैं? दो दांत नुकीले होते हैं जिनसे अपना क्या काम करता है, वो जहर डालता है शरीर के अंदर। जहरीले सांपों के डसने वाले दांत होते हैं, डसने वाले दांत होते हैं, वे अपने शिकार को चबाकर खाते हैं, नहीं निगल कर खाते हैं, ठीक है। तो ये आपका गलत हो जाएगा और गलत का भाई आंसर गलत आंसर ये ठीक हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा। ये क्वेश्चन भी कई बार प्रीवियस के अंदर पूछा जा चुका है, इसके ऊपर एक बार नजर डालते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, ब्रोंज एक मिश्र धातु है जिसे निम्नलिखित में से किन्हें पिघलाकर बनाया जाता है। भट्टी के अंदर दो चीजों को यहाँ पर पिघलाया जाता है और उनसे बनती है आपकी ब्रोंज बनती है। कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है, बताओ इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, ठीक है। छपरौली से है, नहीं नहीं छपरौली नहीं है, छपरौली तो थोड़ा दूर पड़ता है हम लोगों से। मेरा बड़ौत में नौ किलोमीटर के करीब मेरा गांव है। गांव का नाम नहीं बताऊंगा वरना सारे बागपत वाले फिर वही पहुंच जाएंगे, ठीक है। <laughs> तो अपना बागपत है, बस ये बड़ी बात जरूरी है, गांव किसी और दिन बता दूंगा, ठीक है। तो बताओ भाई क्या हो जाएगा इसका आंसर, क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग जा रहे हो? बिल्कुल ठीक, आपका टिन और कॉपर कई बार आपके सीटेट के एग्जाम में पूछा जाता है। टिन और कॉपर को मिला के भट्टी में पिघला के फिर आपका क्या बनता है, ब्रोंज बनता है। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बारे में नजर डालते हैं। निम्नलिखित में से हाथियों के बारे में सही कथन चुनिए। हाथी कहा गया नंदू हाथी, एनसीईआरटी की किताब में नंदू हाथी दिया हुआ है। दिया हुआ है कि तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन लगभग 100 केजी होता है, 100 नहीं आपका 200 केजी होता है, गलत हो गया। वयस्क हाथी एक दिन में 200 केजी से अधिक, 200 नहीं भाई आपका 100 केजी से अधिक पत्ते और झाड़ियों को खा सकता है, गलत हो गया। हाथी बहुत अधिक आराम नहीं करते हुए दिन में दो से चार घंटे सोते हैं, बिल्कुल ठीक है, इतनी सोते हैं। हाथी कीचड़ और पानी से खेलना पसंद करता है, बिल्कुल करता है, क्योंकि उनसे उनके शरीर को क्या मिलती है, ठंडक मिलती है। तो आंसर आपका सीडी हो गया, क्या हो गया आंसर आपका सीडी आंसर यहां पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। निम्नलिखित कथनों ए और बी पर विचार करिए। अभी करते हैं जी विचार। पहला कथन, पहला स्टेटमेंट दिया है कि मनाली में ढालू छतों वाले मजबूत बांसों के खंभों पर बने ऊंचे उठे हुए लकड़ी के घर बनाए जाते हैं। किसमें? मनाली के अंदर। और कैसे? बांसों के घर की बात हो रही है, ठीक है। देखिए आपके एनसीईआरटी के अंदर एक एक चैप्टर है जिसमें सारे घरों की विशेषता दी हुई है कि कौन से स्टेट के अंदर कैसे घर बनाए जाते हैं। आपको ध्यान रखना है कि बांस से बने घर आपके कहां पर होते हैं, असम के अंदर आपके बांस से बने हुए घर बनाए जाते हैं। तो पहला तो आपका एक कथन गलती हो गया, ठीक है। अगला यहां पर स्टेटमेंट यानी कथन दिया है कि मनाली में बारिश बहुत होती है, बिल्कुल होती है। आपकी एनसीईआरटी किताब के अंदर इस प्रकार से एक लड़की की फोटो इसके अंदर यहां पर दी हुई है, एक लड़की की फोटो दी हुई है और लड़की यहां पर कहती है मैं मनाली से आई हूं। क्या है? मैं मनाली से आई हूं, जहां पर क्या होती है, जहां पर बारिश बहुत होती है और बर्फ भी पड़ती है। तो आपका सिर्फ ये स्टेटमेंट ठीक है, पहले वाला स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो पहला गलत है और बी सही है, आंसर आपका फर्स्ट सही हो जाएगा। और आप लोग किसके साथ जा रहे हो भाई, आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो?
ठीक है, पहले के साथ ही हो, बिल्कुल ठीक है भाई, मेरे साथ साथ चलते रहो आप लोग, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नजर डालते हैं आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बारे में देखते हैं अगला क्वेश्चन, ठीक है। I hope आपको पेपर डिस्कशन में मजा आ रहा होगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से जब हमारी क्लास चल जाएगी तो आपको और भी मजा आएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर नजर डालते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। अभिकथन यानी कि आपके सामने दर्शन दिया है, दाब लगाने पर गैसों को आसानी से संपीड़ित किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है भाई। कारण इसमें दिया, जब हम किसी गैस पर दाब लगाते तो गैसीय कणों के बीच अंतराणुक, इसने दिया हुआ है अंतराणुक स्थान कम हो जाता है और यह आसा, हाँ आसानी से संपीड़ित हो जाते हैं, बिल्कुल ठीक है भाई। तो अभिकथन इसने ठीक दिया और जो इसके बारे में कारण है वो भी यहाँ पर ठीक है। एक तो डेंसिटी वाला क्वेश्चन, एक ये वाला क्वेश्चन, I think एक और क्वेश्चन क्या होगा, ये कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आए जो आपके साइंस से रिलेटेड यहाँ पर बनते थे, बट इतने मुश्किल नहीं है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, उसके बाद ईमानदारी से आप लोग अपना स्कोर बताना कि कितना आप लोगों का स्कोर यहाँ पर हुआ है, ठीक है। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, ठीक है भाई। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर नजर डालते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, ये रहा, पौधों के निम्नलिखित मुख्य कार्यों पर विचार करिए। अभी विचार करते हैं। पहला दिया हुआ है भोजन का उत्पादन और भंडारण करना। अच्छा, पौधे के निम्नलिखित मुख्य कार्य तो कहीं ना कहीं आ, अच्छा हाँ दिया हुआ है भाई यहाँ पर, ठीक है, तने का काम पूछा है। दूसरा है पौधे को शक्ति और सहारा देना। तीसरा है पौधे के अन्य भागों को जड़ों से जल और खनिज का स्थानांतरण करना। तो आपको बताना है कि तने के मुख्य कार्य इनमें से क्या है, वो आपको बताना है, ठीक है। किसके तने के मुख्य कार्य इसमें से आपको बताना है। तो चलो भाई बताते हैं। पहले बात करते हैं तने की बात करते हैं। तो तना जो होता है भोजन का उत्पादन नहीं करता, पत्तियां भोजन का उत्पादन करती है, ठीक है, पत्तियां करती है भोजन का उत्पादन, भंडारण तो कर लेता है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। पौधे को शक्ति और सहारा देना बिल्कुल ठीक बात है, सहारा देता है कौन आपका, ये तना सहारा देता है, ये ठीक हो जाएगा। पौधे के अन्य भागों को जड़ों से जल और खनिजों का स्थानांतरण करता है, बिल्कुल ठीक बात है, केवल बीसी आंसर आपका पहला ठीक हो जाएगा, केवल बीसी, ठीक है, बिल्कुल ठीक बात है। और ये आपके यहाँ पर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब देखिए आप कहते हो कि सर आप एक टैग वर्ड बताते हो केवल यानी कि ओनली, भाई वो टैग वर्ड आपका तब काम आता है जब आपका पेडागोजिकल क्वेश्चन बनता है, इस प्रकार के में नहीं बनेगा, ठीक है। कभी यहाँ देखते हो कि केवल छूटते उसको गलत काट दो। तो जो मेरे वाले जो टैग वर्ड रहते हैं, जो मैं आपको पॉजिटिव नेगेटिव वर्ड बताता हूँ, वो आपके पेडागोजिकल सिचुएशन के अकॉर्डिंग बनते हैं, जो आपके पेडागोजी वर्ड है, ठीक है, इस प्रकार के कंटेंट में नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पर मैंने आपके सामने पेपर का डिस्कशन किया। I hope आपको ये पेपर का डिस्कशन अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा कि पेपर आपके एग्जाम में ईवीएस का किस प्रकार से पूछा जाता है। तो अगर ये आपको अच्छा लगे और जो नए बच्चा है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, उनको ताकि क्लासेज मिलते रहे। और जो बच्चे यहाँ पर बैच लेना चाहते हैं तो अभी भी आपका बैच चल रहा है, अभी भी आपका डिस्काउंट चल रहा है, ठीक है। तो उसके बाद वरना फिर आपके वो बढ़ जाएंगे। SACHIN ACADEMY official APPLICATION आप लोग डाउनलोड कर लेना, ये व्हाट्सअप नंबर है अगर आपको कोई भी चीज़ यहाँ पर पूछनी पड़ती है। जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं उनके टीचर आपको यहाँ पर पढ़ाता है, जिसमें मैं सीडीपी आपको पढ़ाता हूँ पेपर वन और टू की, ठीक है, जिसको आप लोग एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हो। अब बताइए भाई ईमानदारी से आपका कितना स्कोर हुआ है, ताकि मैं एक एक करके आपके स्कोर को यहाँ पर देख सकूं। बताइए आप लोगों का स्कोर तीस में से कितना हुआ है, और ईमानदारी से बताना, जीरो भी हुआ है कोई बात नहीं, लेकिन ईमानदारी से बताना आप लोग अपने स्कोर के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा पेपर फर्स्ट था, तो पेपर फर्स्ट मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पर डिस्कस कर दिया, ठीक है। ठीक है भाई, क्लास आपको अच्छी लगी वो भी बताओ कमेंट बॉक्स में। तीस में से तीस, अकबर ऑफिशियल, अकबर ऑफिशियल तीस में से तीस, यार बहुत सही तैयारी है, ठीक है। गलती से लेवल टू का कोर्स आ गया, मुझे <laughs> लेवल वन का चाहिए प्लीज़, पेमेंट भी हो गया है सर, कोर्स चेंज कर दो। देख लो कितने कोर्स चेंज वाली है, ठीक है। कितने बच्चे मतलब एक गलत कोर्स ले लेता, बल्कि बड़ा सिंपल प्रोसेस है, बड़ा बड़ा लिखा रहता है, पेपर वन ये है, पेपर टू ये है, उसके बाद भी गलत ले लेते हैं। कुछ बच्चों को ये नहीं पता हमें कौन सा पेपर लेना है, कुछ बच्चे कहते हैं कि पेपर टू में ईवीएस भी पढ़ना है क्या। <laughs> तो आप लोग इस पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर देना, आपका चेंज करवा देंगे, ठीक है। चलो भाई, और बताइए क्या आपका क्वेश्चन है, अच्छी लगी आपको क्लास, ठीक है, वेरी गुड, स्कोर आपका ठीक आ रहा है, ठीक है। आ, पुटुल कुमारी ने के बीस है, नंदिनी के भी आपके धन्यवाद है, रंजना के सत्ताईस है, मोहम्मद सादिक के आपके पच्चीस है, अनुप्रिया पच्चीस है, मोहम्मद मुनीम राजा पच्चीस है, साधना अरविंद के आपके पंद्रह अट्ठारह में से। अरे अरविंद भाई तीस क्वेश्चन कराए हैं, ठीक है, कहाँ खा गए बाकी के जो है, तीस क्वेश्चन कराए मैंने, कितने, तीस क्वेश्चन आपके कराए हैं, और तीस में से आपको स्कोर बताना है, तीस में से आपका स्कोर कितना है, ठीक है। अपना ईमानदारी से बताओ, लेकिन आपका बढ़ जाएगा आपके एग्जाम में अगर आपने अच्छे तरीके से अभी भी तैयारी करी तो, ठीक है। ठीक है, बहुत दिनों के बाद आज अच्छा नंबर आया सर, मुझे बहुत खुशी मिली है, अब लगता है इस बार आर पार होगा सर, वाह कर दो आर पार। <laughs> ठीक है भाई, चलो भाई, तो फ्रेंड्स आपकी वीडियो थी, आ, ये क्लास थी जो मैंने यहाँ पर बताई, I hope I hope आपको पसंद आई होगी। चलिए मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट क्लास है। अब मेरी पर्टिकुलर मतलब जो क्लास है वो मैं आपको बता बता चुका हूँ, वो आपकी शुरू हो जाएगी, बस एक बीपीएससी वालों की मैराथन क्लास है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अपना पढ़ता रहना, और अगर आपको डिटेल में सब चीज़ चाहिए तो यहाँ पर है, तो आप लोग देख सकते हो जो आपको ठीक लगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहना, ध्यान रखना, गुड नाइट, टेक केयर।